और फिरदा नहीं माड़ा तेरा।
Hello my dear students, welcome करता हूँ मैं Bharat Panchal और Chemistry Guruji अगेन आप सबका। तो, अ, सी बी एस ई के लिए हमारा क्लास ट्वेल्थ का सबसे लास्ट चैप्टर है बायोमोलिक्यूल्स। तो इस वीडियो में हम लोग बायोमोलिक्यूल्स का One Shot करने वाले हैं। बहुत अच्छे से पूरा चैप्टर करवाया है। और इससे पहले मैं रिकमेंड करूंगा कि मैंने इसके नोट्स ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए हैं, आप लोग सर्च कर सकते हो Organic Chemistry notes by Bharat Panchal sir या फिर biomolecules notes by Bharat Panchal sir. जब आप नोट्स को देखोगे, आपको नोट्स साथ में रखना, कोई नोट्स को ही ईजी वे में एक्सप्लेन किया है। अब बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर सिर्फ क्या ये One Shot करने से हो जाएगा, तो इसका आंसर है यस, हो जाएगा। फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट आपका चैप्टर हो जाएगा। इसके बाद आपको NCERT की रीडिंग लगा लेनी है और थोड़े प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेने हैं। देखो ये चैप्टर जितनी भी देर का होगा, दो घंटे का, सवा दो घंटे का होगा लगभग। उससे होगा क्या कि आपको इस चैप्टर का फिफ्टी सिक्सटी परसेंट आइडिया हो जाएगा इस चैप्टर में है क्या। बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर, अ, होने लगेगा कि यार ये चैप्टर कहना क्या चाह रहा है आप लोगों को, ठीक है। और उसके बाद मैं हाईली रिकमेंड करूंगा प्लीज़ NCERT देख लेना और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन याद से देख लेना, ठीक है। और भाई साहब अग, अच्छा, और ना कुछ जगह ऐसी आएगी, देखो यार बायो का चैप्टर है, अब जो चीज़ें होती हैं सो होती हैं, उसमें हम किंतु परंतु ज़्यादा नहीं कर सकते। अब हर टीजर है लेफ्ट में, हम भगवान की बनाई हुई चीज़ पे ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकते ना कि भगवान जी लेफ्ट में क्यों राइट में क्यों नहीं दे दिया, ठीक है। तो थोड़ी चीज़ें याद रखने वाली हैं इसमें, हम्म, तो टू एक्स की स्पीड पे देखना और कोशिश कर लेना दो बार देखने की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं One Shot of biomolecules. तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि हम लोग बायोमोलिक्यूल्स बोलते किसे हैं। आप लोगों ने बहुत सारे, अ, बायोमोलिक्यूल्स सुना होगा, लाइक कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, विटामिन्स, है ना, एंजाइम्स। बायोमोलिक्यूल्स होते क्या हैं? ये वो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, यूजफुल फॉर द ग्रोथ, हमारी ग्रोथ के लिए, and maintenance, maintenance of living organisms. जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं उनकी ग्रोथ के लिए और उनकी मेंटेनेंस के लिए हमें बायोमोलिक्यूल्स की रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। यही लिखा भी गया है। बायोमोलिक्यूल्स क्या होते हैं? Biomolecules are the organic compounds which form the basic basis of life, ठीक है। They build up the living system and responsible for their growth, their growth and maintenance. अब कई सारे हैं, ठीक है ना। तो हम उसमें सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं कार्बोहाइड्रेट्स की। अब कार्बोहाइड्रेट अगर मैं वर्ड पे जाऊं, कार्बोहाइड्रेट हमारा दो वर्ड से मिलके बना है, कार्बो प्लस हाइड्रेट। इधर कार्बो का मतलब है ब्रो, अ, कार्बन और हाइड्रेट का मतलब होता है पानी, ठीक है, वाटर। अगर इस वर्ड का मीनिंग तो सिंपली ये है कि इधर पानी रहेगा और, अ, कार्बन रहेगा। बट अगर मैं इसकी प्रॉपर डेफिनेशन पे जाता हूँ, टाइम टू टाइम इसकी डेफिनेशन को मॉडिफाई किया गया है। आज सबसे अप्रोप्रिएट डेफिनेशन इनकी क्या है? These are the optically active. Optically active समझते हो ना, जो, Non super imposable mirror images बनाते हैं, या फिर जिनमें कायरल कार्बन होता है। These are optically active polyhydroxy aldehyde और कीटोन, और the substance which give these on hydrolysis are called carbohydrate. इनका जनरल फॉर्मूला क्या होगा? कार्बन होता है इनके अंदर और वाटर होता है। कार्बन के molecule X times, H two के मॉलिक्यूल्स वाई टाइम्स। कार्बोहाइड्रेट का दूसरा नाम क्या होता है? Carbohydrate are also known as, इनको सैकेराइड्स बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं हम लोग इनको? सैकेराइड्स। और सबसे पहला जो इनका क्लासिफिकेशन हम लोग कार्बोहाइड्रेट का करना चाहेंगे वो करेंगे on the basis of hydrolysis. Hydrolysis का मतलब है कि आप इसमें पानी डालोगे और इनको ब्रेक डाउन करने की प्रयास करोगे। तो जब आप इसको पानी डाल के ब्रेक करते हो तो आपको तीन तरह के सैकेराइड देखने को मिलते हैं, मोनोसैकेराइड्स, ओलिगोसैकेराइड्स, पॉलीसैकेराइड। तीन तरह के कौन कौन से हैं ब्रो? सबसे पहले है मोनोसैकेराइड्स, उसके बाद है ओलिगोसैकेराइड्स और उसके बाद है पॉलीसैकेराइड्स। मोनो का मतलब क्या होता है? मोनो का मतलब होता है एक, कि आप इनको और ज़्यादा सिंपल नहीं तोड़ सकते, सबसे सिंपल है। These are the simplest carbohydrates which can't be hydrolysed, which can't be hydrolysed. इनको आप और ज़्यादा सिंपल मॉलिक्यूल्स में नहीं तोड़ सकते हो। यहाँ पर एग्जाम्पल क्या आएगा आपका? एग्जाम्पल आ जाएगा ग्लूकोज, फ्रुक्टोज, ये सब आपके मोनोसैकेराइड हैं। आगे बढ़ते हैं ओलिगो। ओलिगो वर्ड का मीनिंग होता है बेटा जी फ्यू, कुछ, कि जब इनको तोड़ेंगे तो कुछ मॉलिक्यूल ऑफ मोनोसैकेराइड देंगे, ठीक है। Give two to ten molecules of monosaccharide. टूटने पर ये दो से दस मॉलिक्यूल देते हैं मोनोसैकेराइड्स के। और इसके बाद हमारे पास आता है पोली। पोली वर्ड का मीनिंग होता है मैनी, ठीक है। गिव बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा से मेरा मतलब है hundred to three thousand molecule of monosaccharide, of monosaccharides on hydrolysis, ठीक है। अब बात समझने वाली ये है, इसका एग्जाम्पल क्या होगा? ओलिगो का, ओलिगो का एग्जाम्पल आप लोग कर सकते हो सुक्रोज। अच्छा, ओलिगो में ना फर्दर क्लासिफिकेशन पॉसिबल है, आप इनको बोलना चाहो तो इनको ऐसे बोल सकते हो डाईसैकेराइड। डाईसैकेराइड का मतलब क्या है? जो दो मॉलिक्यूल ऑफ मोनोसैकेराइड देगा। ट्राईसैकेराइड जो तीन मॉलिक्यूल ऑफ मोनोसैकेराइड देगा। टेट्रासैकेराइड जो चार मॉलिक्यूल ऑफ मोनोसैकेराइड देगा, ठीक है ना। तो पॉली क्या होते हैं? जो बहुत ज़्यादा मॉलिक्यूल देते हैं मोनोसैकेराइड के ऑन हाइड्रोलिसिस, और बहुत ज़्यादा से मेरा मतलब है हंड्रेड से थ्री थाउजेंड। तो इधर एग्जाम्पल क्या आएगा? इधर एग्जाम्पल बड़ा पॉपुलर है स्टार्च। स्टार्च है जो कि, अ, हंड्रेड से थ्री थाउजेंड मॉलिक्यूल दे सकता है। और भी कई सारे एग्जाम्पल इधर पॉसिबल हैं। चलो जी आगे बढ़ते हैं। और दूसरा एग्जाम्पल क्या है? सेल्यूलोज, ठीक है। आगे बढ़िए, प्रिपरेशन ऑफ ग्लूकोज। अब जो सबसे पहला सबसे सिंपल कार्बोहाइड्रेट है जो कि ग्लूकोज है, आप ग्लूकोज को कैसे बना सकते हो? ग्लूकोज को बनाने के दो तरीके पॉसिबल हैं।
ठीक है, सबसे पहले तो आप इसको बना सकते हो ब्रो सुक्रोज से। सुक्रोज बोले तो शुगर, शुगर का फॉर्मूला होता है C twelve H twenty two O eleven. आप इसमें पानी मिला दीजिए in the presence of H positive, uh, acid की प्रेजेंस में आप लोग कर सकते हो, या फिर कोई एंजाइम लिया जा सकता है। एंजाइम क्या होता है इस चैप्टर में हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं। तो जब चीनी में पानी डालते हैं ना तो ये जी एफ में कन्वर्ट हो जाता है। हैं सर, मुझे तो बहुत ज़रूरत है। <laughs> जी एफ का मतलब यहाँ पर है ग्लूकोज एंड फ्रुक्टोज। सर इन दोनों का फॉर्मूला तो सेम है, बिल्कुल फॉर्मूला सेम है, बट इनकी प्रॉपर्टी थोड़ी सी अलग रहती है, इनका स्ट्रक्चर भी अलग रहता है। वो हम देखेंगे कि इनका स्ट्रक्चर किस तरह से अलग होता है। अब जैसे हम लोग हैं, जैसे कि हमारी जो फैक्ट्री है, फैक्ट्री के कई सारे पीसेस हैं, मतलब जो हमारे प्रोडक्शन हाउस है, हमारे जो पेरेंट्स हैं, अब सब में सामान तो सेम है ना, मतलब मान लो हम दो भाई हैं तो सेम है, बट हम दोनों की प्रॉपर्टीज थोड़ी अलग अलग है। तो इस तरह से ये दोनों भाई हैं बट इनकी प्रॉपर्टीज़ अलग अलग होती हैं। चलिए सुक्रोज के बाद आता है हमारे पास स्टार्च करके आ गया। स्टार्च, स्टार्च मैं ना तुम्हें थोड़े बहुत दिनों में दिखाने वाला हूँ प्रैक्टिकल करके स्टार्च कैसे होता है, ठीक है। स्टार्च का फॉर्मूला होता है सी फाइव, सी फाइव नहीं, C six H ten O five N times, और एन की वैल्यू कितनी हो सकती है, हंड्रेड से लेकर थ्री थाउजेंड तक। इसमें आपने पानी मिला दिया N times of H two in the presence of acid, तो आपको क्या मिलेगा कि ये ब्रेक डाउन हो गया किसके अंदर भाई, ग्लूकोज के अंदर, C six H twelve O six N times. देख लो ना, कार्बन छः है, कार्बन छः, हाइड्रोजन दस और दो बारह है, बारह है, ऑक्सीजन पाँच और एक छः है, तो ठीक है, हो गया। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है। देखिए जो, अ, ग्लूकोज होता है ना, हम लोग बात किसकी कर रहे हैं, ज़्यादा डिटेल में हमने ग्लूकोज को ही पढ़ना है, ग्लूकोज से रिलेटेड ही कुछ प्रॉपर्टीज भी बनती हैं। ग्लूकोज ना बेटा जी एक एल्डोज है, और एल्डोज का मतलब क्या होता है, विच हैव एल्डिहाइड ग्रुप, ठीक है। और एल्डोहेक्सोज बोल सकते हो, एक छः कार्बन का एल्डोज है, ठीक है। इसमें कुछ ऐसे होता है कि सबसे पहले हमारे पास एक ये हो गया सी एच ओ, उसके बाद यहाँ पर होता है हमारे पास C H O H four, और इधर, इधर होता है C H two O H. थोड़ा सा डिटेल में बताऊंगा ये सब चीज़ें मैं कि ये क्या सीन है, ठीक है। इस तरह से ये बन जाता है। आप देखो इसमें कार्बन कितने हैं ब्रो, एक और एक कार्बन है चार, और एक, एक कार्बन, अ, एक और चार पाँच और एक छः, इस तरह से यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप होता है। आप लोगों ने अगर डेफिनेशन याद हो, आपने बोला था these are polyhydroxy aldehyde और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, कि इनमें बहुत सारे ओ एच ग्रुप लगे होते हैं और एक एल्डिहाइड या फिर कीटोनिक ग्रुप लगा होता है। तो देखो इसमें बहुत सारे क्या ग्रुप लगे हुए हैं, ओ एच ग्रुप लगे हुए हैं और इधर एक एल्डिहाइड ग्रुप लगा हुआ है। इसी तरह से अगर मैं आपसे पूछता हूँ फ्रुक्टोज के बारे में, ये तो हमारे पास क्या है, एक ग्लूकोज है, ठीक है ना। बच्चों के दिमाग में रहता है कि ग्लूकोज में और फ्रुक्टोज में डिफरेंस क्या है, वो डिफरेंस क्लियर कर देता हूँ मैं आप लोगों को। फ्रुक्टोज में क्या हो जाता है, सी एच टू ओ एच इधर, सी डबल बॉन्ड ओ इधर, C H O H three इधर, C H two O H, ठीक है। ये हमारे पास क्या है भाई, ये हमारे पास ग्लूकोज है और ये हमारे पास क्या है, फ्रुक्टोज है, ठीक है। कार्बन इसमें भी देख लो, कार्बन इसमें भी छः हैं, एक दो, दो और तीन पाँच और एक छः, बशर्ते इधर एक कीटोनिक ग्रुप है और इधर कौन सा ग्रुप है भाई, देखिए इधर हमारे पास एक एल्डिहाइड ग्रुप है और इधर हमारे पास क्या है बढ़िया, एक कीटोनिक ग्रुप है। चलो बहुत शानदार। अब आगे बढ़ते हैं, आगे इनके स्ट्रक्चर बनते हैं, ठीक है ना, फिशरमैन प्रोजेक्शन टाइप से स्ट्रक्चर बनते हैं। अब इस बात को मैं पढ़ूँ उससे पहले थोड़ा सा आपको डी और एल फॉर्म के बारे में पता होना चाहिए। डी का मतलब क्या होता है, एल का मतलब क्या होता है। देखिए एक जैसे मैंने बना दिया डी ग्लिसरल्डिहाइड। अब देखो इतना तो आप लोगों को पता ही होगा कि डी का मतलब क्या होता है, है ना। Organic Chemistry के चार चैप्टर पढ़ के आए हो आप लोग। एल ग्लिसरल्डिहाइड क्या होता है, चलो फिर भी देखते हैं। एल्डिहाइड है यानी कि इधर सी एच ओ ग्रुप रहेगा, नो डाउट। नीचे क्या रहेगा, C H two O H रहेगा। सर आप नीचे C H two O H क्यों लगाते हो, मैं बताता हूँ। ओ एच तो लगेगा ही, पॉलीहाइड्रोक्सी बोला, ओ एच तो लगना ही है। अब एक दो तीन चार इधर हाइड्रोजन लगेगा तो सी एच टू ओ एच ही तो बन गया ना, तो इसको कर दो C H two O H. Terminal position वाले कार्बन क्या बन जाते हैं, सी एच टू ओ एच बन जाते हैं। इधर सी एच ओ, इधर सी एच टू ओ एच। अब देखिए यहाँ पर क्या होगा और यहाँ पर क्या होगा। डी का मतलब क्या होता है, डी का मतलब होता है O H in right hand side. Functional group से नेक्स्ट जो कार्बन है उसमें ओ एच कहाँ पर होगा, O H in right hand side. अगर O H right hand side में है, इसमें क्या होगा, O H in left hand side, ठीक है ना। अगर लेफ्ट हैंड साइड में है तो वो एल है और अगर राइट हैंड साइड में है तो वो डी है। इस तरह से हमारे पास डी ग्लिसरल्डिहाइड और एल ग्लिसरल्डिहाइड होता है। तो इसी तरह से आप लोग स्ट्रक्चर बना सकते हो ब्रो, किसका, डी ग्लूकोज का और किसका भाई, एल ग्लूकोज का। बहुत शानदार प्रदर्शन है ना। और भाई स्ट्रक्चर का बड़ा पंगा होता है, मेन मतलब सारा पंगा ही स्ट्रक्चर का होता है, मैं सच बोलूँगा आप लोगों को। डी ग्लूकोज तो क्या होगा, जैसे कि हमारे पास होता है ऐसे C double bond O H और नीचे, नीचे क्या लगा होगा, नीचे लग जाएगा C H two O H. कितने कार्बन हो गए, दो। कार्बन कितने होने चाहिए, छः। तो three four five and six.
डी कब होगा? जब O H right hand side में होगा, ओ एच एच, फिर इसको घुमा दो ओ एच एच, फिर इसको घुमा दो एच ओ एच, और लास्ट को सेम रख लो एच ओ एच। समझ में नहीं आया? दोबारा समझाता हूँ। जैसे कि एल ग्लूकोज को बनाना चाहते हो, ये यहाँ पे क्या रहेगा? C double bond O H, ठीक है, नीचे क्या रहेगा? C H two O H, दो कार्बन हो गए, तीन चार पाँच छः। अब एल है ना, एल का मतलब होता है O H in left hand side, तो ओ एच इधर लगा दो, ओ एच एच घुमा दो, एच ओ एच, फिर घुमा दो ओ एच एच, घुमाना है, ठीक है, और लास्ट वाले को सेम रख देना है, तो ये रहेगा ओ एच एच। क्लियर है? इस तरह से आप लोग स्ट्रक्चर बना सकते हो किसका? एल ग्लूकोज का, ठीक है। तो अब इसका आप लोग क्या करने वाले हो, आप इसका एक और स्ट्रक्चर बनता है, अ, इसे क्लोज चेन स्ट्रक्चर बोल सकते हो। किस तरह से होगा मैं अगले पेज पे बना रहा हूँ इसको, फोकस कीजिएगा थोड़ा सा ध्यान से, थोड़ा मिनिमाइज कर देता हूँ। हाँ, तो इसमें क्या होता है कि ये जो ग्रुप है ना, ये जो फंक्शनल ग्रुप है, इसकी लिंकिंग कर देते हो आप फिफ्थ कार्बन से। फिफ्थ कार्बन है ये वाला, इसकी लिंकिंग कर देते हो आप फिफ्थ कार्बन से। क्या होगा, ये ओ एच इधर जाके जुड़ेगा और ये आपको कुछ इस तरह से दिखने लगेगा। सी इधर है, एच इधर है, ओ एच, बाकी सब कुछ एज it is. ये C H two O H, इधर क्या है बेटा, H O H, next position पे क्या है, ओ एच एच, इससे नेक्स्ट पोजीशन पे क्या है, एच ओ एच, इधर क्या रहेगा, एच। अब ये जो इसका ओ गया, ये किधर गया, ये ऑक्सीजन आप कुछ इस तरह से लगा सकते हो इधर ऐसे। क्लियर है। अब जैसे आप एल ग्लूकोज के लिए स्ट्रक्चर बनाना चाह रहे हो तो एल ग्लूकोज के लिए क्या होगा भैया, इसको, इस कार्बन को आपने लिंक कर देना है इस वाले से। ओके, बहुत शानदार, इस वाले से, बाकी इधर ये घूम के आएगा, ठीक है ना। ये सी, इधर एच कर दो, इधर ओ एच कर दो, ठीक है ना, बाकी सब कुछ एज it is. ये C H two O H, क्या बच गया इधर, इधर है ओ एच एच, इधर है एच ओ एच, इधर है ओ एच एच, इधर है, इधर वाला ओ एच भेज दिया ना अपने ऊपर फिफ्थ कार्बन पे, और यहाँ पर क्या बच गया, एच इधर, और ये जो इस वाला ऑक्सीजन था वो आप कुछ इस तरह से लगा देने वाले हो, ठीक है ना। ये क्लोज चेन स्ट्रक्चर बन गया, समझ में आ रही है। अब और ये जो कार्बन नंबर वन होता है ना, अगर आप इधर देखो, अच्छा ये जो है ये इसकी डी और एल फॉर्म है, ये इसकी डी और एल फॉर्म है, ये इनकी कौन सी फॉर्म है, ये इनकी अल्फा बीटा फॉर्म है। बाकी मैं एल के लिए नहीं बनाना चाहिए था मुझे, मुझे इसी के लिए बनाना चाहिए था। मैं दोबारा समझाता हूँ आपको, पहले मुझे ये बताओ ये समझ में आ गया कि नहीं? कंफ्यूज वैसे होना नहीं चाहिए तुम्हें, सिंपल है, ठीक है ना।
सिंपल है, मैं दोबारा समझाता हूँ हुआ क्या है। भाई ये हमारे पास डी ग्लूकोज है, ग्लूकोज में क्या होगा कि एल्डिहाइड ग्रुप होगा, ठीक है, ग्लूकोज में क्या होगा, एल्डिहाइड ग्रुप होगा। लास्ट में क्या लगा होगा, C H two O H लगा होगा, C H two O H लगा होगा। अब डी, डी का मतलब होता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी, डेक्स्ट्रो रोटेटरी का मतलब क्या है, O H in right hand side, तो इधर O H in right hand side है, H in left hand side है। फिर इसको घुमा दो ओ एच एच, फिर घुमा दो ओ एच एच, और लास्ट वाला सेम रखो, ठीक है। अब अगली बात, इसके एल ग्लूकोज फॉर्म बनाएंगे तो ओ एच किधर चला जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड में, ओ एच, फिर घुमा दो ओ एच, फिर घुमा दो ओ एच, और लास्ट में क्या रखोगे, सेम रखोगे। ये आपका डी ग्लूकोज का एक ओपन चेन स्ट्रक्चर बन गया, या फिर इसे फिशरमैन प्रोजेक्शन बोल दिया जाता है। अब आप इस डी ग्लूकोज को उठाओ, आपने उठाया इस डी ग्लूकोज को, अब इस डी ग्लूकोज के साथ क्या करोगे आप लोग, इसके क्लोज चेन स्ट्रक्चर बनाओगे तो कुछ इस तरह से आप लोगों को दिखाई देगा। क्या, हम्म, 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 हम्म। ये है, देखो इसको, अ, किसके साथ लिंक करोगे, फिफ्थ पोजीशन के साथ लिंक कर दोगे सी, और इसको ऑक्सीजन इधर से ऐसे लग जाएगा, C H two O H इधर, एच ओ एच इधर, ओ एच एच इधर, एच ओ एच और इधर ये एच, ठीक है बेटा। अब इधर अगर आप ध्यान देते हो, ये जो पोजीशन है यहाँ पर क्या होगा, अब ये डी ग्लूकोज की ना अल्फा डी ग्लूकोज बना रहे हो, जैसे डी ग्लूकोज होता है ना, अल्फा डी ग्लूकोज भी वैसे ही होता है, बट ये कार्बन नंबर वन से डिसाइड होता है। देखिए डी और एल सेकंड कार्बन से डिसाइड होता है। जैसे ये वाला कार्बन जो है आपके पास सेकंड कार्बन था, या कह लीजिए फंक्शनल ग्रुप से जो नेक्स्ट कार्बन है, यहाँ से डी एल डिसाइड करते हो। अल्फा बीटा आप डिसाइड करते हो कार्बन नंबर वन से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आएगा, आएगा अगर O H right hand side में है, ओ एच एच, तो ये बनेगा आपका अल्फा डी ग्लूकोज। अल्फा का याद भी रख लो, अल्फा का मतलब क्या है, O H in right hand side at carbon number one, ठीक है। कार्बन नंबर वन पे ओ एच जो होगा वो राइट हैंड साइड में होगा। अब इसको बीटा डी ग्लूकोज बना दो, डी ग्लूकोज का ही बीटा डी ग्लूकोज बना दो, बीटा डी ग्लूकोज, ठीक है। होगा क्या, देखिए ये कार्बन है, बाकी सब कुछ एज it is रखो, सब कुछ एज it is. ये सी इधर बन जाएगा आपका C H two O H इधर, एच ओ एच इधर, ओ एच एच इधर, एच ओ एच, ठीक है। अब इधर ये आपका ऑक्सीजन है, ऐसे ऑक्सीजन है आपका, इधर ये एच है। अब इसको बीटा फॉर्म कैसे बनाएंगे, अब देखो इसको फोकस कीजिए, ये जो कार्बन नंबर वन है इसमें ओ एच इधर लगा दो, ओ एच एच। अब देखो ओ एच किधर है आपका, इधर आपका ओ एच है इन लेफ्ट हैंड साइड, और जब आपका O H left hand side में है तो वो आपके पास कौन सी फॉर्म बन जाती है, बीटा फॉर्म बन जाती है। अगर O H right hand side में होता, जैसे कि इसमें देखो कार्बन नंबर वन पे हम्म, तो ये है अल्फा डी ग्लूकोज। और अगर कार्बन नंबर टू पे O H right hand side में है तो डी ग्लूकोज। कार्बन नंबर टू पे ही O H left hand side में है तो वो है एल ग्लूकोज, ठीक है। अब अगली बात पे आओ, ये जो कार्बन नंबर वन है इसे बोलते हैं एनोमेरिक कार्बन। क्या बोलते हैं इसको? एनोमेरिक कार्बन बोलते हैं। और ऐसे, अ, ग्रुप या ऐसे स्ट्रक्चर जहां पर कार्बन नंबर वन पे अरेंजमेंट डिफरेंट हो उन्हें बोल देते हैं एनोमर्स। अगर आप इस पे फोकस करो तो ये सारे का सारा एक ही है ब्रो, ये सारे का सारा एक ही है। अगर आप इसको देखो, इसको देखो तो डिटो कॉपी है, सिर्फ कार्बन नंबर वन से डिफरेंट आ रहा है। अगर कार्बन नंबर वन से डिफरेंट है तो वो क्या होता है? एनोमर्स। अच्छा, अगर कार्बन नंबर वन के अलावा कहीं और से डिफरेंट आई, आगे पढ़ेंगे, उसे एपिमर्स बोलते हैं। एपिमर्स, कार्बन नंबर वन पे डिफरेंट एनोमर्स। अगर फर्स्ट कार्बन के अलावा किसी और पोजीशन से अलग अरेंजमेंट आप मिल जाती है तो एपिमर्स। समझाऊंगा वो भी। पहले ये आपने इसकी कौन सी प्रोजेक्शन कर ली है? फिशरमैन प्रोजेक्शन। ये इसका क्लोज स्ट्रक्चर है। अब आप लोग क्या करने वाले हो इसी के लिए, ओके बहुत शानदार, नहीं किया है मैंने ये, कॉपी पेस्ट क्यों कर रहे हो, तुम्हारे लिए कर रहा हूँ मैं, दोबारा से बनाऊंगा तुम्हें ज़्यादा बुरा लगेगा, ठीक है। इसके बाद फ्रुक्टोज भी समझाऊंगा, ठीक है ना, टेंशन मत लो। ये आपके पास alpha D glucose, beta D glucose की क्या बन चुके हैं, क्लोज चेन स्ट्रक्चर बन चुके हैं। अब इनके साइक्लिक स्ट्रक्चर बना लेते हैं, या फिर आप लोग कह लीजिए इनकी हैवोर्थ प्रोजेक्शन बना लेते हैं। ये हमारे पास क्या है, अल्फा डी ग्लूकोज। पहले ना इसको बनाते हैं एक किसकी तरह, यहाँ पर ग्लूकोज का जो स्ट्रक्चर होता है ना वो रिजेंबल करता है एक पायरोन से। ये एक पायरोन है, इसको इस तरह से बना दो। कैसे, ऐसे, ऑक्सीजन। समझने का प्रयास करना, थोड़ी सी प्रैक्टिस मांगते हैं इस टॉपिक, ठीक है। ऐसे हो गया, ये इसको थोड़ा सा बाहर कर लो। कभी कभी मेरे दिल में ख्याल आता है कि बायोमोलिक्यूल्स तो बायो वालों के लिए है, मैथ वालों की क्यों बैंड बजा दी। कम टू द पॉइंट, इस बसूरे गाने के लिए सॉरी चाहता हूँ। Come to the point bro, ये है, यहाँ पर ये होता है कार्बन नंबर वन, ये होता है कार्बन नंबर टू, ये होता है कार्बन नंबर थ्री, ये होता है कार्बन नंबर फोर, ये होता है कार्बन नंबर फाइव और ये होता है कार्बन नंबर सिक्स। यहाँ पे आ जाओ, ये होता है bro carbon number one, two, three, four, five, six. अब जब आप इसकी हैवोर्थ प्रोजेक्शन बना रहे हो, आप इस क्लोज स्ट्रक्चर से एक साइक्लिक स्ट्रक्चर बना के दिखा रहे हो, तो इसमें रखो लेफ्ट अप, लेफ्ट अप, ठीक है। बाकी पहले तो सिक्स कार्बन वाला लगा दो वरना वो तुम्हें दिक्कत देगा। सिक्स कार्बन पे क्या है, C H two O H है ना, उसको लगा दो C H two O H. बाकी कार्बन नंबर वन पे आओ, लेफ्ट अप, लेफ्ट में क्या है एच, तो H O H. Second position पे आओ, लेफ्ट में क्या है H H O H. Third position पे आओ, क्या है O H H. Fourth position पे आओ, लेफ्ट में क्या है एच ओ एच। फिफ्थ पे आओ, फिफ्थ में लेफ्ट क्या है एच, बट फिफ्थ की लेफ्ट अप वाला पोजीशन ही नहीं बचा क्योंकि फिफ्थ की जो अप पोजीशन है वो सिक्स्थ कार्बन की है। तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा ब्रो, यहाँ पर हमारे पास एच इधर आएगा। नहीं समझ में आया, दोबारा समझाता हूँ। डी ग्लूकोज का जो स्ट्रक्चर होता है वो पायरोन से रिजेंबल करता है। पायरोन कैसे बनता है भैया, कुछ ऐसे बनता है, ऐसे, ठीक है। ये है कार्बन नंबर वन, ये है कार्बन नंबर टू, ये है कार्बन नंबर थ्री, ये है कार्बन नंबर फोर, ये है कार्बन नंबर फाइव और ये है कार्बन नंबर सिक्स। कार्बन नंबर वन पे आओ, जैसे कि ये हमारे पास क्या है, कार्बन नंबर वन है। लेफ्ट अप रख, अच्छा पहले कार्बन नंबर सिक्स को बना लो, मैं दोबारा बोल रहा हूँ, ये कार्बन नंबर वन है bro, one two three four five six, six को बना दो पहले, इजी रहेगा। C H two O H बना दिया। बाकी कार्बन नंबर वन पे जाओ, लेफ्ट अप यानी कि O H H, second position पे H O H, third position पे क्या है, थर्ड पोजीशन पे O H H, fourth position पे क्या है एच ओ एच, फिफ्थ पे ये एच को ऊपर बनाना, बट फिफ्थ का अप है ही नहीं, फिफ्थ का जो अप है वो सिक्स्थ है, ठीक है ना, तो इसके एच को जगह नहीं मिलेगी तो ये ऐसे लगाओगे, ठीक है। एक दो बार देखोगे, ईजी है, डिफिकल्ट नहीं है ये। चलो अब आ जाओ तुम लोग। तो चलिए एक बार फ्रुक्टोज का स्ट्रक्चर देख लेते हैं कि फ्रुक्टोज कैसे होता है। फ्रुक्टोज का आपको ही पता है कि इसका फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. ये क्या है, एक हेक्सोज है जो छः कार्बन से मिलके बनता है और कीटोज भी है जिसमें कीटोनिक ग्रुप होता है। अच्छा एक ना आप क्लासीफाई कर सकते हो कार्बोहाइड्रेट्स को on the basis of their functional group, ठीक है। तो मतलब अगर किसी में एल्डिहाइड ग्रुप है तो उसे आप एल्डोज बोलोगे, और अगर किसी में कीटोनिक फंक्शनल ग्रुप है तो उसे आप लोग कीटोज बोल देने वाले हो, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, तो देखिए इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है। सी डबल बॉन्ड ओ इधर, C H two O H इधर, C H two O H. जैसे आप स्ट्रक्चर बना रहे हो of D fructose, D fructose में क्या हो जाएगा, O H in right hand side, O H H इधर, ओ एच एच और लास्ट वाला same O H H. Clear है। अब आगे बढ़ो, एल फ्रुक्टोज भी बना सकते हो आप लोग। एल फ्रुक्टोज में क्या हो जाएगा, ये तो सेम ही रहेगा, C H two O H C double bond O, नीचे क्या आएगा C H two O H इधर एच ओ एच इधर ओ एच एच इधर ओ एच, गलत जा रहा हूँ, एल है ना, एल का मतलब होता है O H in left hand side, तो इधर ओ एच आएगा, ओ एच एच इधर घूम जाएगा ये एच ओ एच, और लास्ट वाला सेम एच ओ एच। अब इसको उठाते हैं, हम्म, अब यहाँ पर आप इसका, अ, क्या कर सकते हो, क्लोज चेन स्ट्रक्चर बना सकते हो। क्लोज चेन में क्या करोगे आप, इस ऑक्सीजन को लिंक करोगे, ऑक्सीजन को लिंक करोगे इधर, ठीक है, कर दीजिए। ये सी है, ये इधर आप लोगों ने लिंक कर दिया ओ, बाकी एज it is ये C H two O H इधर आएगा एच, इधर ये एच ओ एच, इधर एच ओ एच, और ये ऐसे। इधर अगर मैं बात करता हूँ डी फ्रुक्टोज की दूसरी फॉर्म, नीचे ये C H two O H होगा, आप इस ऑक्सीजन को ऐसे लिंक कर दोगे, इधर एच, इधर एच ओ एच, इधर एच ओ एच, और ये ऐसे रहेगा। अब देखिए इसको आप, ये जैसे आप अल्फा डी फ्रुक्टोज बना रहे हो बेटा, अल्फा डी फ्रुक्टोज कैसे बनेगा, अल्फा में क्या हो जाएगा, O H in, uh, right hand side, तो ओ एच इधर चला जाएगा, ये वाला जो ओ एच है ये राइट में, और ये जो C H two O H है ये लेफ्ट में, C H two O H. और अगर आप इससे बना रहे हो beta D fructose, beta D fructose कैसे बनेगा मेरे भाई, तो ओ एच इधर आ जाएगा, ओ एच, और ये C H two O H इधर आ जाएगा। ये हमारे पास क्लोज चेन बन गई है। अगर आप इनका साइक्लिक स्ट्रक्चर बनाते हो, इनके आप हैवोर्थ प्रोजेक्शन बनाते हो, तो वो मिलती जुलती होती है फ्यूरोन से। किससे मिलती जुलती होती है, फ्यूरोन। अब कार्बन छः है, कार्बन छः को मैं कैसे लगाऊंगा भाई, पहले फ्यूरोन कुछ इस तरह से बनता है, ये ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन, ठीक है। इसमें, अ, ये सेकंड पोजीशन होती है, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ। ये सेकंड पोजीशन होती है, ये थर्ड, ये फोर्थ, ये फिफ्थ और ये सिक्स्थ। इधर अगर मैं बात करता हूँ, ये one two three four five six, ये one two three four five और ये सिक्स। हम्म, या फिर इसमें वन टू वाला कंसेप्ट ख़त्म करो आप, टू हम देखते हैं किसको बनाएंगे हम लोग, ठीक है। इसको इस तरह से कर लेंगे पहले तो। आगे बढ़ते हैं भैया, आगे देखते हैं कि आगे क्या होने वाला है। जस्ट अ मिनट, हम्म, इसको आप बना दो टू। अब देखिए सिक्स पोजीशन पे आप लोगों ने क्या लगा देना है, फिक्स है सिक्स पोजीशन पे तो C H two O H ही लगना है। सिक्स पोजीशन पे तो क्या लग जाना है, C H two O H. अब इधर क्या करोगे, लेफ्ट अप होता है, लेफ्ट आपका होता है अप, लेफ्ट को आप लोग अप कर दोगे, तो लेफ्ट को अप कर दीजिए भाई, क्या आ जाएगा जब आप लेफ्ट को अप करोगे तो C H two O H, नीचे क्या आएगा ओ एच। फिर थर्ड पोजीशन पे आओ, left up H O H, fourth पे आ जाओ, left up O H H, इधर तो एच ही बचा। अब बीटा डी फ्रुक्टोज पे आ जाओ, क्या करोगे, लेफ्ट अप यानी कि इधर ओ एच और नीचे की तरफ क्या आएगा सी एच टू ओ एच, ये कार्बन नंबर वन कहलाएगा, इधर ये कार्बन नंबर वन। फिर अब थर्ड पे लेफ्ट अप, लेफ्ट में क्या है एच एच ओ एच, फिर ओ एच एच और फिर तो यहाँ पर क्या रहेगा एच रहेगा। इस तरह से ये आपका स्ट्रक्चर है फ्रुक्टोज का। क्लियर होता है। मैं और ज़्यादा डिटेल में एक और अलग से वीडियो बना दूंगा, बाकी कोशिश करो इसी को एक दो बार, अ, दोबारा से देख लेने की, आप लोगों को इजीली समझ में आ जाएगा। स्टिल डाउट रहते हैं हम दोबारा से कर लेंगे, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो इस तरह से आप लोग स्ट्रक्चर बना सकते हो कार्बोहाइड्रेट्स के, अल्फा और बीटा के ही आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। चलो ये तो बात होगी स्ट्रक्चर की। अब अगला आपसे पूछा जाता है कि what is the meaning of reducing sugar and non reducing sugar. Reducing sugar, sugar भी कार्बोहाइड्रेट्स के लिए यूज किया जाता है। रिड्यूसिंग का मतलब होता है ऐसे कार्बोहाइड्रेट which can reduce, जो रिडक्शन करवा सकते हैं किस पे, टोलेंस रिएजेंट पे और फेलिंग सॉल्यूशन पे। और नॉन रिड्यूसिंग किसे कहते हैं, which can't reduce Tollens reagent and Fehling solution. देखिए जितने भी पॉलीसैकेराइड्स होते हैं वो नॉन रिड्यूसिंग होते हैं, जितने भी मोनोसैकेराइड्स होते हैं वो रिड्यूसिंग होते हैं, और डाइसैकेराइड्स भी रिड्यूसिंग होती हैं। डाइसैकेराइड में एक सैकेराइड है जो कि नॉन रिड्यूसिंग नेचर का, आपसे पूछा भी जाता है कि, uh, write the name of that disaccharide which is non reducing in nature and that only saccharide is sucrose. Reducing किसे कहते हैं, which reduce Tollens reagent Fehling solution, और नॉन रिड्यूसिंग जो रिड्यूस नहीं कर सकते, ठीक है, टोलेंस रिएजेंट को, फेलिंग सॉल्यूशन को। टोलेंस रिएजेंट फेलिंग सॉल्यूशन आप लोग पढ़ के आए होंगे एल्डिहाइड कीटोन में, ठीक है, एल्डिहाइड के साथ बहुत इजीली वो रिएक्शन कर सकते हैं। अच्छा, मतलब क्यों रिड्यूस कर सकते हैं ये टोलेंस रिएजेंट को, फेलिंग सॉल्यूशन को, जो हमारे पास, अ, रिड्यूसिंग शुगर होते हैं, क्योंकि इनके पास फ्री एल्डिहाइडिक और कीटोनिक ग्रुप होता है, that's why they can reduce. और ये क्यों नहीं रिड्यूस कर सकते, क्योंकि इनके पास do not have any free aldehyde और कीटोनिक ग्रुप, ठीक है, इनके पास फ्री एल्डिहाइड कीटोनिक ग्रुप होता है, रिड्यूसिंग वालों के पास इनके पास नहीं होता। ये रिड्यूस कर सकते हैं किसको, फेलिंग सॉल्यूशन को, टोलेंस रिएजेंट को। ये रिड्यूस नहीं कर सकते टोलेंस रिएजेंट को, फेलिंग सॉल्यूशन को। एग्जांपल हो गया माल्टोज, फ्रुक्टोज, और इसका एग्जांपल है सुक्रोज, स्टार्च भी आप लिख सकते हो।
ठीक है, उसके बाद है केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ग्लूकोज, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा कि एक एक जगह आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करके देखनी है। तो सबसे पहले हम लोग उठा लेते हैं ग्लूकोज को, और ग्लूकोज की रिएक्शन हम लोग किसके साथ करवा देते हैं भाई, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं ये हमारे पास ग्लूकोज है और इसकी रिएक्शन हम लोगों ने कर दी with acetic anhydride. Acetic anhydride क्या होता है बेटा, C H three C double bond O O C double bond O C H three, ठीक है। ये आपने फाइव टाइम्स लेना है और ये भाई साहब रिएक्ट करता है अल्कोहलिक ग्रुप के साथ, और अल्कोहलिक ग्रुप के साथ किस तरह से रिएक्शन करता है कि देखो ये जो है, ये जो ओ एच है वो इसके इतने पोर्शन के साथ बाहर निकल जाएगा। क्या ऑब्जर्व करोगे, ये C H three C double O और इधर से O H, five times of C H three C double bond O ने इधर से five times of O H उठा लिया। इधर क्या बच गया, सी एच ओ, इधर सी एच और नीचे क्या बच गया, सी एच टू। इधर से क्या आएगा, O C double bond O C H three, ये फोर टाइम्स है, ये O C double bond O C H three. Clear है ना। अब देखो आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर हम लोग बात करते हैं ये हमारे पास क्या बन चुका है। यहाँ पर हमारे पास प्रोडक्ट में बन चुका है ग्लूकोज पेंटासिटेट। अच्छा, अगर आपने इसकी रिएक्शन करवा दी है विद ब्रोमीन वाटर, अगर आप एक ग्लूकोज की रिएक्शन कराते हो ब्रोमीन वाटर के साथ, तो यहाँ पर एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम करेगा और जो एल्डिहाइड ग्रुप है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, कार्बोक्सिलिक एसिड में। सिर्फ यही चेंज होगा, बाकी कुछ भी चेंज नहीं होने वाला है। सी एच ओ से क्या बन जाएगा, सी डब्ल्यू एच, एंड इसे बोलते हैं ग्लूकोनिक एसिड, ठीक है। अगर आपने, अ, इसकी, अ, सी एच ओ इसी ग्लूकोज की रिएक्शन करवा दी with H N O three, H N O three एक बहुत बढ़िया ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो जिनके पास नोट्स हैं, नोट्स में थोड़ी सी मॉडिफिकेशन कर लेना कि ये दो जगह पर, अ, क्या कर देगा, ऑक्सीडेशन कर देगा। यहाँ पर सी एच ओ को सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट कर देगा और जो C H two O H है इसको भी सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट कर देगा, और ये क्या बन जाएगा भाई, ये बन जाएगा आपके पास सैकरिक एसिड। क्या बोल देंगे इसको, सैकरिक एसिड बोल देंगे। इसके बाद आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करवा दी है with H I. H I क्या होता है, एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है जो कि रिडक्शन करते हैं, और रिडक्शन करने का मतलब क्या है कि जितने भी ऑक्सीजन है उन सारे ऑक्सीजन को हटा के हर जगह पे क्या लगा देंगे, हाइड्रोजन लगा देंगे। क्या लगा देंगे ब्रो, हाइड्रोजन। कैसे कह रहे हो सर, मैं बताता हूँ आप लोगों को कैसे कह रहा हूँ मैं। जैसे कि ये मेरे पास एक ग्लूकोज है, सी एच ओ, इधर है C H O H four, इधर है C H two O H, तो एच आई है, और इसको मैं गर्म करूँगा भाई तो क्या होगा, तो एच आई एक रिड्यूसिंग एजेंट होता है, रिडक्शन करके क्या ही कर देगा भाई, यहाँ पर सी एच थ्री, यहाँ पर, अ, C H two four times और यहाँ पर सी एच थ्री, ये हमारे पास बन जाएगा एन हेक्सेन। क्या मतलब तुम्हारी मैम आ गई है तो नहीं इशारों में बात करनी पड़ेगी, मतलब मुझे बीस पच्चीस मिनट की और वीडियो बनानी है फिर मैं खाना खा सकता हूँ। चलिए कम टू द पॉइंट।
आगे बढ़ते हैं, तो ये है, इस तरह इशारों में बात करनी पड़ जाती है भाई, इसलिए मैं बोलता हूँ यूट्यूबर्स की लाइफ और एक टीचर की लाइफ इतनी ईजी नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट है, एच आई के साथ रिएक्शन करोगे तो इसकी रिडक्शन हो जाएगी, सारे के सारे ऑक्सीजन हटेंगे और वहाँ पर हाइड्रोजन लग, लग जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, आप लोगों ने इसकी रिएक्शन कर दी है किसके साथ, N H two O H. N H two O H is known as, क्या बोलते हैं एन एच टू ओ एच को, इसे बोलते हैं हाइड्रोक्सिल अमाइन, ठीक है। और ये हाइड्रोक्सिल अमाइन किस तरह से जुड़ता है, सिंपल बताता हूँ कि भाई साहब ये इसका ना ऑक्सीजन लेके गायब हो जाता है, ये अमोनिया के डेरिवेटिव्स होते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस एच टू, बाकी सब लगा रह जाएगा C H O H four, C H two O H, C H, और यहाँ पर क्या बच जाएगा एन ओ एच, ठीक है बेटा। इसको बोलते क्या है हम लोग, ग्लूकोएक्साइम, क्या बोलते हैं, ग्लूकोक्साइम बोलते हैं। आगे बढ़ते हैं, आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करवा दी एच सी एन के साथ। देखिए मोस्टली रिएक्शन जो है आप एल्डिहाइड कीटोन्स में देख चुके हो, आप लोगों को मोस्टली रिएक्शन ऐसी देखने को मिलेंगी जो कि किसके अंदर थी, हम्म, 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 aldehyde ketones and carboxylic acid. मैं इस रिएक्शन को थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखता हूँ आप लोगों के लिए सो that कि थोड़ा समझ में आए। ये हमारे पास ग्लूकोज है, ग्लूकोज तो पता ही होगा। अब इसके सी एच ओ को आप लोगों ने लिख दिया कुछ ऐसे करके, C double bond O H, तो होगा क्या, ये डबल बॉन्ड टूटेगा, ये सी इधर एच, डबल बॉन्ड जब टूटेगा तो इस पर क्या आएगा पॉजिटिव, इस पर क्या आएगा नेगेटिव। याद रखिए H positive C N negative में से कार्बन गोज टू कार्बन, ठीक है, कार्बन के पास क्या आएगा सी एन, और ऑक्सीजन के पास क्या आएगा एच, और यहाँ पर C H O H four और इधर आ जाएगा C H two O H. Clear है ना। आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक आ जाता है म्यूटा रोटेशन। म्यूटा रोटेशन, म्यूटा रोटेशन क्या होता है कि चाहे आप कैसा भी ग्लूकोज है, अल्फा ग्लूकोज है, बीटा ग्लूकोज है, आप उसको पानी में डालो और वो उसकी स्पेसिफिक रोटेशन करके एक इक्विवेलेंट पोजीशन तक लेके आता है, और वो इक्विवेलेंट पोजीशन है 52.5 डिग्री। क्या लिखा गया है, when either of the two form of glucose is dissolved in water, जब आप कोई भी फॉर्म ग्लूकोज की पानी में डालते हो, there is a spontaneous change in specific rotation till the equilibrium value of 52.5 degree आपको ऑब्जर्व नहीं होती, and this is known as mutarotation. देखिए आपने अल्फा डी ग्लूकोज डाला जिसकी स्पेसिफिक रोटेशन थी plus one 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 point five degree, आपने बीटा डी ग्लूकोज डाला उसकी वैल्यू थी plus one nine point five degree, ठीक है। और जब आप इसको पानी में डालते हो तो एक इक्विलिब्रियम मिक्सचर बनेगा, कोई सा भी डाल सकते हो, और वहां पर आप देखते हो किसकी रोटेशन की वैल्यू फिक्स हो जाती है कितनी, 52.5 डिग्री सेल्सियस नहीं, 52.5 डिग्री।
आपने कोई भी फॉर्म डाली पानी में और वो उसको स्पेसिफिकली रोटेट कर देगा किस वैल्यू तक, एक इक्विवेलेंट वैल्यू तक, ये इक्विलिब्रियम मिक्सचर तक, जहाँ पर उसकी स्पेसिफिक रोटेशन है 52.5 डिग्री। नेक्स्ट पढ़ते हैं इंपॉर्टेंस ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स हमारे लिए कहाँ पर हेल्पफुल है, बाकी डोंट वरी आगे भी पढ़ना है, अभी हम लोग देख लेते हैं importance of carbohydrate. Carbohydrates are essential for life in both plants and animals. चाहे एनिमल्स हो चाहे प्लांट्स हो, सभी के लिए ये बहुत ज़रूरी होते हैं। They are major portion of our food. हम जो भी खाना खा, देखिए carbohydrates are just like fuel. जैसे एक गाड़ी को चलाने के लिए, एक बाइक को चलाने के लिए फ्यूल, पेट्रोल, डीजल की रिक्वायरमेंट रहती है, सिमिलरली हमारी बॉडी को चलाने के लिए हमें खाने की जरूरत होती है, और हमारे खाने में सबसे ज़्यादा हमें क्या मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है। ठीक है, carbohydrate are used as storage molecule as starch in plants and glycogen in animal. देखिए ये खाना हमारे में बॉडी में एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है, और ये जो एनर्जी होती है, अगर आप एनिमल्स की बात करते हो तो एनिमल्स में ये स्टोर होता है in the form of glycogen, और अगर प्लांट्स की बात करते हो तो प्लांट्स में स्टोर होता है in the form of starch. ठीक है, cell wall of bacteria and plants is made up of cellulose. Okay, honey has been used for a long time as an instant source of energy, है ना, शहद को हम बहुत टाइम से इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी के रूप में यूज कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है एपिमर्स। बताया था मैंने, याद करो, बताया था, बताया था, है ना। एपिमर्स, एनोमर्स क्या होते हैं, जिनका फर्स्ट कार्बन पे अलग-अलग ग्रुप अलग-अलग पोजीशन में मिलेंगे। फर्स्ट कार्बन के अलावा अगर किसी और पोजीशन पे भी अलग-अलग ग्रुप मिल जाते हैं, बाकी सबको सेम रहे, सिर्फ एक पोजीशन अलग हो जाए तो epimers. Monosaccharides different in configuration at a carbon other than anomeric carbon are called epi-, epimers. यहाँ पर ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज की बात करते हैं और इनकी जो डिफरेंस होती है कॉन्फ़िगरेशन एट कार्बन नंबर 4। तो यहाँ पर ये हमारे पास एग्जाम्पल है, मैं इसको अगले पेज पे लिख के थोड़ा सा आपको समझाने का प्रयत्न करता हूँ। अगर आप देख पा रहे हो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर एंड गैलेक्टोज का स्ट्रक्चर, तो ध्यान से देखो, ये इधर सेम है, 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 बट अगर आप इस पोजीशन को देखते हो कार्बन नंबर 4 को, तो यहाँ पर क्या है, इसका OH है इन राइट हैंड साइड और इसका OH है लेफ्ट हैंड साइड। अगर एनोमेरिक कार्बन से फर्स्ट कार्बन के अलावा किसी पोजीशन पे आपको मिलता है कि डिफरेंट है पोजीशन में, डिफरेंस है पोजीशन में, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उस कार्बन को एपिमेरिक कार्बन बोलते हैं, और इन फॉर्म्स को, इन पूरों को हम लोग क्या बोलते हैं, एपिमर्स बोलते हैं। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, sugar and non sugar. Sugar नाम से क्लियर है, which are sweet in taste. Sugar की जो भी प्रॉपर्टी होती है, मीठी होती है, वाटर सोल्यूबल होती है, क्रिस्टलाइन होती है, है ना। तो देखिए शुगर किसे कहा जाएगा, monosaccharides and oligosaccharide having sweet taste, soluble in water, पानी में घुल जाए, are known as sugar. Polysaccharides are insoluble in water and not sweet in taste, are non sugar. ठीक है, जिनका टेस्ट मीठा हो पानी में घुल जाए वो शुगर है, जो जिनका टेस्ट मीठा ना हो, जो पानी में ना घुलते हो वो नॉन शुगर है। शुगर के एग्जाम्पल क्या होंगे, जो ओलिगोसैकेराइड्स होते हैं, जो मोनोसैकेराइड्स होते हैं। और, और नॉन शुगर के एग्जाम्पल क्या होंगे, जो पॉलीसैकेराइड्स होते हैं, जैसे स्टार्च हो गया। उसके बाद डाइसैकेराइड्स एंड पॉलीसैकेराइड्स के कुछ एग्जाम्पल हैं, और आप सबको पता है कि डाइसैकेराइड को जब तोड़ते हैं तो वो टूटते हैं किसके अंदर, मोनोसैकेराइड्स के अंदर टूटेंगे। डाइसैकेराइड है तो दो मोनोसैकेराइड होंगे, पॉलीसैकेराइड है तो बहुत सारे मोनोसैकेराइड्स होंगे। अब यहाँ पर ना मैंने कुछ कार्बोहाइड्रेट्स के एग्जाम्पल लिखे हैं और फिर ये बताया कि ये टूटेगा तो किस में टूटेगा। एक नंबर का क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। और फिर इसकी नेचर से रिलेटेड बात की गई है। जैसे मैं सबसे पहले बात करता हूँ सुक्रोज की। सुक्रोज एक डाइसैकेराइड है जिसमें दो मोनोसैकेराइड होते हैं, और इसको अगर आप तोड़ोगे तो किसमें टूटेगा, अल्फा डी फ्रुक्टोज में, अल्फा डी ग्लूकोज में, बीटा डी फ्रुक्टोज में। लिंकेज कहाँ से होती है भाई, carbon one of glucose, carbon two of fructose. Linkage अभी जब आप इनके स्ट्रक्चर देखोगे ना तब आपको ज़्यादा क्लियर हो रही होगी। और ये नॉन रिड्यूसिंग नेचर का होता है, मैंने आपको बताया था डाइसैकेराइड में सिर्फ सुक्रोज ऐसा है जो नॉन रिड्यूसिंग नेचर का है। इसके बाद है माल्टोज। माल्टोज को अगर आप तोड़ते हो, maltose is Malta, Malta is दारू, हरियाणा में बिकती है बहुत, पंजाब का मुझे नहीं पता, बता देना आपके साइड में मिलती है क्या माल्टा। माल्टोज, माल्टोज में ग्लूकोज होता है, carbon one of glucose, carbon four of other glucose, ठीक है, और ये रिड्यूसिंग नेचर का होता है। इसके बाद है लैक्टोज। लैक्टोज भी एक डाइसैकेराइड है, इसमें beta D galactose, beta D glucose, ठीक है, ये थोड़ा सा टाइम लगा के एक बार पढ़ लेना, इतना मुश्किल नहीं है। Carbon one of galactose, carbon four of glucose, और ये रिड्यूसिंग नेचर का होता है। इसके बाद है सेल्यूलोज। सेल्यूलोज एक पॉलीसैकेराइड है जिसको आप तोड़ोगे तो बीटा डी ग्लूकोज में टूटेगा, carbon one of glucose, carbon four of other glucose. और पॉलीसैकेराइड जो होते हैं वो नॉन रिड्यूसिंग नेचर के होते हैं, इनके पास फ्री एल्डिहाइड ग्रुप नहीं होते, नहीं टूट, ये रिड्यूस नहीं कर सकते टोलेंस रिएजेंट को, फेलिंग सॉल्यूशन को। ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन भी एक पॉलीसैकेराइड है जो टूटता है अल्फा डी ग्लूकोज में, कार्बन वन ऑफ ग्लूकोज का, मोस्टली में कार्बन वन कार्बन फोर ही होता है। सिर्फ एक जगह पे आप लोगों को याद रखने की जरूरत है, that is sucrose, जिसमें कार्बन वन कार्बन टू होता है, ठीक है ना। बाकी ये भी बड़ा अजीब सा लग रहा है मुझे। ये नॉन रिड्यूसिंग होते हैं, ये भी नॉन रिड्यूसिंग होते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, म्यूटारोटेशन मैंने बता चुका हूँ। When glucose is dissolved in water and then its specific rotation changes into an equilibrium value, एक इक्वल वाली वैल्यू पे। This spontaneous change in specific rotation of an optically active substance to an equilibrium value is called mutarotation. The two anomers of carbon, alpha D-glucose and beta D-glucose in solution changes their specific rotation to an equilibrium value. एक वैल्यू पे पहुंच जाते हैं, ठीक है, और वो कितनी होती है, 52.5 डिग्री, ठीक है। ये आपने अल्फा डी ग्लूकोज लिया, ये आपने बीटा डी ग्लूकोज लिया, और यहाँ पर स्पेसिफिक रोटेशन इसकी कहाँ पर हो गई है, एक इक्विलिब्रियम वैल्यू तक पहुँच चुकी है। आगे बढ़ते हैं डाइसैकेराइड। डाइसैकेराइड्स मैं बता चुका हूँ जो दो मोनोसैकेराइड में टूटते हैं। डाइसैकेराइड्स के कुछ एग्जाम्पल होते हैं। अच्छा, एक चीज़ मैं बता देता हूँ आप लोगों को, जब दो मोनोसैकेराइड जुड़ते हैं ना, तोड़ने के लिए पानी डालना पड़ता है और उनको जोड़ने के लिए वहाँ से पानी निकालना पड़ता है, और जहाँ से वो जुड़ते हैं वो लिंकेज कहलाती है ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। क्या कहलाती है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज।
The two monosaccharides are joined together by an oxide linkage. अब तो ग्लूका oxide linkage formed by loss of a water molecule. This actually an ether group and is called glycosidic linkage. देखो जैसे कि ये हमारे पास एक, अ, ग्लूकोज है, OH तो रहेगा ही, ये एक अदर ग्लूकोज या कह लीजिए मोनोसैकेराइड है। मोनोसैकेराइड ज़्यादा अच्छा वर्ड लगता है। ये एक मोनोसैकेराइड है जिसमें OH है, ये एक मोनोसैकेराइड है जिसमें OH है। तो यहाँ से क्या आएगा, एक का OH और दूसरे का H बाहर निकलेंगे, H2 बाहर निकला, और यहाँ पर ये जो ऑक्स-, ऑक्सीजन से ये जो दोनों लिंक हुए हैं इसे हम लोग क्या बोल देते हैं ब्रो, बोलते नहीं, इसे क्या बोल देते हैं, इसे बोल देते हैं ether linkage, oxide linkage, glycosidic linkage. अभी, अभी ना जैसे आएगा आपके पास कि, अ, कार्बोहाइड्रेट के अंदर कौन सी लिंकेज देखने को मिलती है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। प्रोटीन्स के अंदर आपको कौन सी लिंकेज देखने को मिलती है, पेप्टाइड लिंकेज है। अ, ऐसे ही होता है, अ, जैसे कि, अ, न्यूक्लियोटाइड के अंदर आपको अमाइड लिंकेज देखने को मिलती है। इस तरह से सीन रहते हैं, ठीक है ना। आगे पढ़ेंगे, वैसे अमाइड लिंकेज प्रोटीन्स के अंदर होती है। सुक्रोज की बात करते हैं। सुक्रोज किससे मिलके बनता है, alpha D glucose, beta D glucose. Alpha D glucose का कार्बन नंबर 1। अच्छा ये अल्फा डी ग्लूकोज याद है ना, बनाना सिखाया था भाई, अभी सिखाया है। ये रहा, ये रहा आपका अल्फा डी ग्लूकोज, ठीक है। इसको उठाओगे, उठा लो भाई, ठीक है। ये हमारे पास है अल्फा डी ग्लूकोज। और फ्रुक्टोज में कौन सी फॉर्म लेनी है, beta D fructose. Beta D fructose भी बनाना सिखाया था। ये रहा आपके पास बीटा डी फ्रुक्टोज, ठीक है ना। तो देखिए इसके बाद क्या होने वाला है भाई, हम्म, क्या होगा भैया, एक तरफ से क्या जाएगा आपका, एक तरफ से आपका चला जाएगा, यहाँ से OH निकल जाएगा, यहाँ से क्या निकल जाएगा, H निकल जाएगा। OH और H मिलके क्या बन जाएंगे, H2। आपका H2 बाहर निकल जाएगा, और H2 जब बाहर निकल जाएगा तो यहाँ से ऑक्सीजन बचेगा, और ऑक्सीजन जहाँ पे बचेगा उसे ग्लाइकोसिडिक लिंकेज बोल देते हैं। ये अल्फा डी ग्लूकोज है, ये बीटा डी फ्रुक्टोज है, इनको जोड़ोगे, इसका कार्बन नंबर 1 लेना है, इसका कार्बन नंबर 2, एक तरफ से OH एक तरफ से H। देखिए यहाँ पर दोनों के पास ना OH OH होगा, ओ एच ओ एच होगा तो ये निकल जाएगा, ओ एच और एच बाहर निकल जाएगा तो ऑक्सीजन बचेगा यहाँ पे, ये ग्लाइकोसिडिक लिंक। तो अभी बात करते हैं हम लोग स्ट्रक्चर ऑफ माल्टोज की, कि माल्टोज के स्ट्रक्चर कैसे बनते हैं। माल्टोज एक डाइसैकेराइड है जिसके मोनोमर्स होते हैं, मोनोसैकेराइड होते हैं alpha D glucose and alpha D glucose, और उनकी लिंकिंग होती है, एक का कार्बन वन होता है, एक का कार्बन नंबर फोर होता है, ठीक है। इस तरह से दो अल्फा डी ग्लूकोज लोगे, एक का कार्बन नंबर वन वाला ओ एच, एक का कार्बन नंबर फोर वाला ओ एच बाहर। लैक्टोज की बात करोगे, लैक्टोज में क्या होता है, beta D galactose and beta D glucose, again एक का कार्बन नंबर वन, एक का कार्बन नंबर फोर, इस तरह से हो जाएगा। क्या दिक्कत है? आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप लोगों को सुनने को मिलेगा इन्वर्जन ऑफ सुक्रोज। सुक्रोज का इन्वर्स कर दो। देखिए सुक्रोज जो होता है ना, एक डेक्स्ट्रोरोटेटरी फॉर्म में होता है, ठीक है। जब आप इसको पानी में डालते हो या पानी में डालने के बाद एंजाइम या एसिड के साथ इसकी रिएक्शन कराते हो तो टूट जाता है ग्लूकोज में और फ्रुक्टोज में। तो इसमें जो ग्लूकोज होता है वो डेक्स्ट्रोरोटेटरी होता है और जो फ्रुक्टोज होता है वो लेवोरोटेटरी होता है, और वो ज़्यादा लेवोरोटेटरी है। तो सुक्रोज एक डेक्स्ट्रोरोटेटरी नेचर का था, बट उसका एक बेटा उल्टी नेचर का हो गया, उसके जो अगला ग्रुप है वो उल्टी नेचर का हो गया। तो ऐसे केसेस को हम लोग बोलते हैं इन्वर्जन। समझाता हूँ। Sucrose on dextrorotatory but on hydrolysis either with dilute acid और with enzyme invertase. With enzyme invertase the solution is changed into levorotatory solution. Sucrose एक डेक्स्ट्रोरोटेटरी है बट इसका सॉल्यूशन क्या बन जाता है, levorotatory. As dextrorotatory sucrose is changed to levorotatory solution after hydrolysis, the sucrose is called invert sugar. And इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, इन्वर्जन ऑफ सुक्रोज बोलते हैं। Since the levorotation of fructose is more than dextrorotation of glucose, the mixture is levorotatory. देखो ये है हमारे पास ग्लूकोज, ये plus six six point five degree का मतलब है ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी नेचर का है। पानी डाल दिया, इसमें डी ग्लूकोज बना plus five two point five degree and fructose बन गया और minus nine two point four degree. अब डेक्स्ट्रोरोटेटरी से दो चीज़ बनी, एक डेक्स्ट्रोरोटेटरी और एक लेवोरोटेटरी, बट लेवोरोटेशन ज़्यादा हुआ है, ठीक है, लेफ्ट की साइड रोटेशन ज़्यादा हुआ है, that's why इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इन्वर्ट शुगर या इन्वर्जन ऑफ सुक्रोज बोल देते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास पॉलीसैकेराइड। पॉलीसैकेराइड का एक बढ़िया सा एग्जाम्पल है starch. Starch is a polymer of alpha D glucose से ये बनता है, याद रखना। And it consist of two components, amylose and amylopectin या पेक्टिन जिसे बोल सकते हैं। अमाइलोज जो होता है वो ट्वेंटी परसेंट होता है स्टार्च के अंदर, और अमाइलोपेक्टिन जो होता है वो लगभग एट्टी परसेंट होता है। अमाइलोज फॉर्म जो होती है वो स्ट्रेट चेन जैसी फॉर्म होती है, ठीक है, इसमें ब्रांचेज नहीं होती, और जब स्ट्रेट है तो वो इजीली वाटर सोल्यूबल रहेगा।
एंड जो अमाइलोपेस्टिन आपको दिखाई दे रहा है ये किस तरह से है, ये एक, अ, ब्रांच फॉर्म होती है, तो ये वाटर इनसॉल्युबल होती है। ये स्ट्रक्चर मैं अगेन बोलूँगा कि याद नहीं रखने हैं, कोई थोड़े से कंफ्यूजिंग है, बट हाँ थोड़ी एक दो बात याद रख लेना कि हाँ ये अल्फा ग्लूकोज से बनता है और अल्फा ग्लूकोज से कौन सी फॉर्म होती है, वन फोर से इनका लिंकिंग होता है। और अगर मैं, अ, इसकी बात करता हूँ, अमाइलोपेस्टिन की बात करता हूँ, तो ये भी किससे बनता है, अल्फा डी ग्लूकोज से ही बनता है। वन फोर्थ पोजीशन पे लिंकिंग होती है। अगर आप एक चेन की बात करो तो वन फोर्थ पे होगी, और अगर इसकी ब्रांचिंग होगी ना तो वो वन सिक्स्थ पे होगी। चेन वन फोर्थ, ब्रांचिंग वन सिक्स्थ। ध्यान दीजिए। अच्छा मैं स्ट्रक्चर को कोशिश करता हूँ अगले पेज पे थोड़ा सा आपको दिखाऊं कि ये स्ट्रक्चर आप लोगों को क्या कहना चाहता है। देखिए ये है, दिखाई दे रहा है, ये अल्फा ग्लूकोज है, ये इसकी पोजीशन नंबर कार्बन नंबर वन है, ठीक है, ये कार्बन नंबर फोर है, ये कार्बन नंबर वन है, कार्बन नंबर फोर है, कार्बन नंबर वन है, कार्बन नंबर फोर है, फोर है, इस तरह से ये। और यहाँ पर ये इनके बीच में कौन सी लिंकेज है, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज या ऑक्साइड लिंकेज जिसे हम बोल देते हैं। चेन में तो इस तरह से carbon number one, carbon number four, but अगर आप ब्रांचेज लगा रहे हो, जैसे कि ये ब्रांच जुड़ी हुई है इसके साथ, तो ये किसके साथ जुड़ेगी बेटा, इसके सिक्स कार्बन के साथ, इसके सिक्स कार्बन के साथ। नोटिस करो तो ये क्या है, इसका सिक्स कार्बन है, यहाँ पर वन सिक्स। इवन अगर आप यहाँ पर भी आओ, इसमें भी बहुत अच्छे से मेंशन किया गया है, these are, are long unbranched chain with carbon one four glycosidic linkage, ठीक है। और अगर मैं बात करूं, these are branch chain polymers of alpha D glucose units with carbon one four glycosidic linkage and carbon one six glycosidic linkage at branching. जहाँ पर ब्रांचिंग होगी वन सिक्स वाली लिंकेज होगी, और जो सिंपल चेन चल रही है वो वन फोर्थ वाली लिंकेज होगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास सेल्यूलोज। सेल्यूलोज क्या होता है भाई, it is a straight chain polysaccharide of beta D glucose. वो अल्फा से बनते हैं, जो स्टार्च है वो आपका अल्फा से बनता है, सेल्यूलोज आपका बीटा से बनता है। और कमेंट सेक्शन में बताना है कि सेल्यूलोज कहाँ मिलता है। स्टार्च तो मैंने आपको बताया था, स्टार्च कहाँ पर मिलता है, प्लांट्स में। एक होता है आपका ग्लाइकोजन, ये कहाँ पर मिलता है, एनिमल्स में। ये सेल्यूलोज किधर मिलता है बताया है, इसी वीडियो में बताया, कमेंट सेक्शन में बता देना। In which carbon one of one glucose unit and carbon four, carbon one four से लिंकेज होती है, कार्बन वन टू की लिंकेज है सुक्रोज में, जिसमें कि कौन जुड़ा रहता है, हम्म, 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 alpha glucose and beta D fructose. Come to the point. अब ये देख लो, ये इस तरह से है, ये हमारे पास बीटा डी ग्लूकोज है और वन फोर्थ पे लिंकिंग होगी, ये याद रखना। नेक्स्ट है हमारे पास ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन को हम एनिमल स्टार्च भी बोलते हैं क्योंकि एनिमल्स की बॉडी के अंदर स्टोर होता है। दैट्स वाई आप लोगों ने देखा होगा कई बंदे जो होते हैं वो नॉन वेज खाना पसंद करते हैं क्योंकि उससे भी एनर्जी मिलती है। बाकी ऐसा नहीं है कि नॉन वेज ज़रूरी है। इट्स ऑन यू, जो खाते हैं उस पर मैं कमेंट नहीं करूँगा, बट मैं बोलता हूँ कि हाँ, स्टार्च जो कि एनिमल्स के अंदर स्टोर होता है वो भी एक कार्बोहाइड्रेट है, वो भी हमें एनर्जी देता है, ठीक है। Its resemblance with the structure of amylopectin के साथ इसका स्ट्रक्चर मैच करता है। अमाइलोपेस्टिन याद है ना कैसे होता था, चेन में कार्बन वन फोर पे लिंकिंग और ब्रांच में कार्बन वन सिक्स पे linking. It is highly branched and is present in liver, muscles and brain. It is broken down to glucose by the enzymes to provide energy of the body. Enzyme इसको तोड़ते हैं और उसके बाद हमें एनर्जी मिलती है। तो ये है हमारे सिंपल के सिंपल कार्बोहाइड्रेट। तो चलिए बात करते हैं हम लोग किसकी, अमीनो एसिड्स की एंड प्रोटीन्स की। प्रोटीन्स किसे कहते हैं? प्रोटीन की अगर मैं सबसे सिंपल डेफिनेशन की बात करूं तो प्रोटीन क्या होंगे? बहुत अच्छा, these are the polymers, these are the polymers which are prepared by, which are prepared by the monomer of alpha amino acid, alpha amino acid. ये पॉलीमर्स होते हैं और इनका जो मोनोमर होता है, देखिए पॉलीमर बोला जाता है एक बड़े मॉलिक्यूल को, और इनकी जो छोटी यूनिट होती है वो क्या होती है, अल्फा अमीनो एसिड होती है। अल्फा अमीनो एसिड को अगर आप बनाना चाहो तो कैसे बना सकते हो? जैसे कि ये कार्बन है, कार्बन कितने बनाता है, चार, एक दो तीन चार। अमीनो यानी कि इधर एन एच टू ग्रुप लगा होगा, एसिड यानी कि इधर सी डब्ल्यू एच ग्रुप लगा होगा। एक बॉन्ड इसका एच से पूरा होगा और एक बॉन्ड इधर आर, आर, आर कुछ भी हो सकता है, आर को वैसे जनरली हम एल्काइल मानते हैं, बट यहाँ पे आर कुछ भी हो सकता है, एल्काइल ग्रुप हो सकता है, एराइल ग्रुप हो सकता है, या कुछ कोई, कोई और भी ग्रुप हो सकता है। तो ये हमारे पास क्या होते हैं, अल्फा अमीनो एसिड होते हैं। हमारे पास जितने भी अल्फा अमीनो एसिड होते हैं वो सब ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। ऑप्टिकली एक्टिव का मतलब क्या होता है कि जो कार्बन है वो अपने बॉन्ड पूरे कर रहा होगा अलग अलग ग्रुप से। बट इसमें एक एक्सेप्शन है, दैट इज ग्लाइसिन। ग्लाइसिन एक सिंपलेस्ट अमीनो एसिड है जिसके पास, अ, जो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता, ये ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। इसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे होता है, आपको दिखाई दे रहा होगा, ये कार्बन है, एक तरफ इसके सी डब्ल्यू एच लगा हुआ है, एक तरफ इसके एन एच टू लगा हुआ है, और इसके दो बॉन्ड जो होते हैं वो सेम एटम से पूरे होते हैं, दैट इज ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, ये ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होता, बाकी सब होते हैं। आगे बढ़ते हैं, classification of alpha amino acid. अब ये डिपेंड करता है कि आप क्लासिफिकेशन किस बेस पे कर रहे हो, कई तरीके से हो सकती है। ठीक है, जैसे कि आप उनकी एसिडिक बेसिक नेचर के ऊपर कर रहे हो तो सबसे पहले न्यूट्रल हो गया हमारे पास, इसके बाद हमारे पास एसिडिक हो गया, इसके बाद हमारे पास बेसिक हो गया। देखो बेटा, ये सिंपल सी बात है, ये हमारे पास एक अल्फा अमीनो एसिड है, ये carbon, hydrogen, C double H, N H two. अब देखिए इधर क्या है, इधर सब कुछ सही है, एक एसिडिक ग्रुप है, एक बेसिक ग्रुप है। अगर यहाँ पर मैं हाइड्रोजन लगा देता हूँ या फिर मैं यहाँ पर सी एच थ्री लगा देता हूँ, जब हाइड्रोजन होता है तो वो ग्लाइसिन होता है, और जब सी एच थ्री होता है तो इसे एलानिन बोलते हैं। तो ये क्या है, एक न्यूट्रल अमीनो एसिड है। कैसा अमीनो एसिड है? Neutral amino acid. Neutral amino acids किसे कहा जाता है? Having one N H two group and one C W H group, one basic group and one acidic group. अगर मैं एसिडिक की बात करता हूँ, having one N H two group and two C W H group, या फिर कह लीजिए जहाँ पर सी डब्ल्यू एच ग्रुप ज़्यादा है, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, यहाँ पर मैं लगा देता हूँ सी एच थ्री की जगह मैंने एक ग्रुप लगा दिया C H two C double O H. अगर आप देखो यहाँ पर number of O H group ज़्यादा, सी डब्ल्यू एच ग्रुप ज़्यादा हो चुके हैं, एसिडिक ग्रुप ज़्यादा है। और अगर एसिडिक ग्रुप ज़्यादा है तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, एक एसिडिक अमीनो एसिड। और इसका स्पेसिफिक नाम होता है, इसे बोला जाता है बेटा जी एस्पार्टिक एसिड, एस्पार्टिक एसिड बोलते हैं इसे हम लोग। नेक्स्ट आता है हमारे पास बेसिक। बेसिक किसे कहते हैं? हैविंग टू और more N H two group and one C W H group, जहाँ पर एन एच टू ग्रुप ज़्यादा हो, ठीक है। जैसे कि इधर, अ, जो ये है, इधर आप कर दो C H two four N H two, आप देखो तो एक बार <clears throat> एन एच टू ग्रुप ज़्यादा है, बेसिक ग्रुप जो है ज़्यादा है, तो ये बेसिक होगा और इसका नाम होगा लाइसिन, और ये <clears throat> बेसिक नेचर का होता है। क्लियर है? और किस तरह से क्लासीफाई कर सकते हो आप एसेंशियल अमीनो एसिड और non essential amino acid. <coughs> So sorry, essential किसे कहते हैं? जो हमारे लिए ज़रूरी होते हैं, जो हमारे लिए आवश्यक हैं, जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी होते हैं भाई। और हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी कौन से हैं? जिनको हमारी बॉडी खुद से नहीं बना सकती। और नॉन एसेंशियल किसे कहते हैं हम लोग? जो हमारी बॉडी के लिए ज़रूरी नहीं होते। और हमारी बॉडी के लिए कौन ज़रूरी नहीं होते? हम्म, आ, जिनको हमारी बॉडी खुद बना सकती है। क्या लिखा गया है? नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड किसे कहा जाएगा? Those amino acid which can be synthesized by our body, जिनको हमारी बॉडी खुद से बना सकती है उन्हें हम लोग क्या बोलेंगे? नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड। और जिनको हमारी बॉडी खुद से बना सकती नहीं बना सकती उसे एसेंशियल, बना सकती है वो हमारी बॉडी को नहीं चाहिए, जिनको हमारी बॉडी नहीं बना सकती वो हमें चाहिए। और यहाँ पर एसेंशियल के एग्जाम्पल लिखे गए हैं, जैसे हिस्टिडीन, आइसोल्यूसिन, ल्यूसिन, ठीक है। नॉन एसेंशियल के एग्जाम्पल है alanine, aspartate, cysteine and glutamate. बात समझ में आई है कि नहीं आई है? हम्म, which can't be synthesized by our body so must be supplied through our diet are called essential amino acid. उसके बाद है configuration of alpha amino acid. Configuration जैसे हमारे पास, अ, कार्बोहाइड्रेट्स की थी वैसे इधर भी होती है, ठीक है। इधर हम एन एच टू ग्रुप को देख के पता लगाते हैं। अगर आपका N H two group left में है तो वो एल अमीनो एसिड होता है, अगर आपका N H two group right में है तो आपके पास डी ठीक है। और जितने भी हमारे नेचुरली अकरिंग अमीनो एसिड्स होते हैं वो एल अमीनो एसिड होते हैं, ठीक है। तो जितने भी आपके नेचुरली अकरिंग होंगे उन्हें हम एल अमीनो एसिड बोलते हैं। और डी अमीनो एसिड कहाँ मिलते हैं आपको? एंटीबायोटिक्स के अंदर एंड बैक्टीरियल सेल वॉल्स के अंदर मिलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है ज्विटर आयन। ज्विटर आयन क्या होता है? जैसे कि ये हमारे पास है carbon C W H H R N H two, ठीक है। ये हमारे पास एक अल्फा अमीनो एसिड है। इसका प्रोटॉन जो है मान लो इधर से माइग्रेट कर गया एच पॉजिटिव, तो ये क्या हो जाएगा? सी एच आर, ये हो जाएगा सी डबल ओ नेगेटिव, और ये एन एच टू क्या बन चुका है? ये एन एच टू बन चुका है N H three positive. Proton migrate बन गया तो एक हमारे पास ड्यूअल आयन बन के आया है, and this dual ion is known as zwitterion. किसे कहते हैं भाई zwitterion? When a proton is migrated from carboxyl group to amino group, a dual ion is formed and this dual ion is called zwitterion. यहाँ से H इधर चला गया एन एच टू के पास, तो ठीक है ना, चला गया, तो ये सी डब्ल्यू नेगेटिव और ये एन एच थ्री पॉजिटिव, और ये जो ड्यूअल आयन है इस ड्यूअल आयन को ही हम लोग क्या बोलते हैं भैया? ज्विटर आयन बोलते हैं, ठीक है। तो हम चाहते हैं कि यार, अ, ये जो ज्विटर आयन है ये एक स्पेसिफिक पीएच पे एग्जिस्ट करता है, हम्म, और ये न्यूट्रल नेचर का होता है, और उस पीएच को हम लोग क्या बोलते हैं? Iso electric point. अगर आपका पीएच इधर से उधर हुआ, थोड़ा बहुत भी, अ, कम ज़्यादा हुआ, एसिडिक बेसिक सॉल्यूशन बना, तो आप नोटिस करोगे कि वो जो हमारे पास, अ, ज्विटर आयन है वो एसिडिक या बेसिक नेचर का हो गया। अभी तो ये क्या है? न्यूट्रल है, ठीक है ना, क्योंकि इधर एक सी डब्ल्यू नेगेटिव है और एक N H three positive group है। देखिए क्या लिखा गया है, आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट पी आई से रिप्रेजेंट करते हैं। Zwitterion which is electrically neutral can only exist at a specific pH, एक खास पीएच पे ही वो एग्जिस्ट करता है। That pH is called isoelectric point which is different for all amino acid, ठीक है। जैसे ल्यूसिन का आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट होता है 6.0, अर्जिनिन का आइसो इलेक्ट्रिक पॉइंट होता है 10.2। अब होगा क्या, अगर आपने क्या कर दिया, मान के चलो आपने, अच्छा ये हमारे पास क्या है, अल्फा अमीनो एसिड है, सी डबल ओ एच, इधर है मान के चलो एन एच टू, इधर है आपका एच और इधर है आपका आर। तो आप देखोगे जैसे ही आप इसको पानी में डालोगे तो भाई साहब क्या हो जाएंगे, अपने प्रोटॉन को माइग्रेट करा देंगे। सी डबल ओ नेगेटिव, ये एन एच थ्री पॉजिटिव, इधर है एच, इधर है आर। अब आपने क्या कर दिया, इधर मान के चलो आपने इसको एसिड के फॉर्म में, एसिड में डाल दिया इसको, ये जो ज्विटर आयन है यहाँ पर पीएच थोड़ा एसिडिक हो गया, तो क्या हो जाएगा, ये एच पॉजिटिव किसके साथ जुड़ेगा, ऑब्वियस सी बात है वो नेगेटिव के साथ जुड़ेगा। ये सी इधर R H N S three positive और ये हो जाएगा C double O H, H positive negative के साथ जुड़ जाएगा ना, और ये किस किस तरफ तरह एग्जिस्ट करने लगेगा भैया, एक कटायन के फॉर्म में एग्जिस्ट करने लगेगा। एच पॉजिटिव डाला है तो ज्विटरायन ड्यूअल आयन से ओनली कटायन रह जाएगा, दोनों आयन से सिर्फ एक आयन बचेगा। और अगर आपने इसको किसी बेस में डाल दिया, मान लो आपने इसको ओ एच नेगेटिव में डाल दिया, पी एच को बेसिक रेंज में लेके चले गए, समझते हो ना बेसिक रेंज क्या होती है, जैसे कि ये सेवन है, इससे इस तरफ एसिडिक रेंज होती है, सेवन से कम जब होता है तो, और सेवन से ज़्यादा जब होता है तो वो बेस वाली रेंज हो जाती है। <clears throat> अभी ओ एच नेगेटिव इधर से पॉजिटिव को निकाल के बाहर, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, आर, ये सी, ये सी डबल ओ नेगेटिव, ठीक है ना, और ये एन एच थ्री पॉजिटिव से एच पॉजिटिव निकल गया, यहाँ पर बच गया एन एच टू और इधर है एच। तो ये किसकी फॉर्म में एग्जिस्ट करने लगा है, ये हमारे पास एग्जिस्ट करने लगा एक अनायन की फॉर्म में। हम्म, यही बातें शायद लिखी भी गई हैं। ये हमारे पास ज्विटरायन है, ज्विटरायन एग्जिस्ट करता है एक खास पीएच पे, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट पे। अगर आपने पीएच वहाँ से चेंज कर दिया तो वो किसकी तरह, अगर बेसिक है तो अनायन के फॉर्म में, एसिडिक है तो एक <clears throat> कटायन के फॉर्म में। अगला क्वेश्चन आता है पेप्टाइड किसे कहते हैं। जब दो अल्फा अमीनो एसिड जुड़ते हैं या दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं तो हमारे पास क्या बन जाता है, एक <clears throat> peptide बन जाता है। जैसे कि आपने एक अल्फा अमीनो एसिड लिया, ये हमारे पास एक अल्फा अमीनो एसिड है, इधर एक और अल्फा अमीनो एसिड आप लोगों ने ले लिया। जब दो अल्फा अमीनो एसिड जुड़ते हैं तो एक पेप्टाइड बनता है, और इवन अगर आप इस पेप्टाइड को स्पेसिफिक नाम देना चाहो तो इसे आप लोग डाईपेप्टाइड बोल सकते हो, क्योंकि दो अल्फा अमीनो एसिड। इसी तरह से अगर तीन अल्फा अमीनो एसिड होते तो ट्राईपेप्टाइड, चार अमीनो एसिड होते तो टेट्रापेप्टाइड। चलो एक अल्फा अमीनो एसिड लो, ये सी है, ये सी डब्ल्यू एच है, ठीक है, ये एन एच टू है, इधर एच एच लगा लो। ये कौन सा अल्फा अमीनो एसिड है, ये ग्लाइसिन है। इसी तरह से एक और अल्फा अमीनो एसिड ले लिया, C H C W H N H two, इधर आएगा, मान लो सी एच थ्री ले लिया, तो इस अल्फा अमीनो एसिड को क्या बोल देंगे हम लोग, this alpha amino acid known as alanine, इसे हम लोग बोल देंगे एलानिन। तो होगा क्या, यहाँ से वाटर के मॉलिक्यूल का लॉस हो जाएगा। वाटर के मॉलिक्यूल का लॉस उधर भी होता था जब दो मोनोसैकेराइड जुड़ते थे, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज वाला सीन बनता था। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी इधर एच एच इधर एन एच टू इधर सी डबल बॉन्ड ओ इधर एन एच इधर C C H three H C double H, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर आप इसको नोटिस करो तो ये यहाँ से लिंक करे हैं दोनों, है ना, यहीं से लिंक किया ना। This linkage is known as C O N H linkage. इस सी ओ एन एच को हम लोग पेप्टाइड लिंकेज कह सकते हैं, या फिर इसको हम लोग क्या भी कह सकते हैं, अ, amide linkage, C O N H linkage को हम लोग अमाइड लिंकेज भी बोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। जब दो मॉलिक्यूल मोनोसैकेराइड के जुड़ेंगे तो डाईपेप्टाइड, तीन मॉलिक्यूल जुड़ेंगे तो उसे हम लोग ट्राईपेप्टाइड, ठीक है। अगर डाईपेप्टाइड है जिसमें दो अल्फा अमीनो एसिड है तो वहाँ पर एक जगह पर बॉन्ड बनेगा, एक पेप्टाइड बॉन्ड बनेगा। तीन अल्फा अमीनो एसिड हैं तो दो पेप्टाइड बॉन्ड, चार अल्फा अमीनो एसिड हैं तो तीन पेप्टाइड बॉन्ड, मतलब, अ, जितने अमीनो एसिड होंगे उससे एक कम पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएगा। नेक्स्ट इज पॉलीपेप्टाइड किसे कहते हैं? पेप्टाइड जब बहुत ज़्यादा पेप्टाइड हो जाएंगे। The condensation product of many alpha amino acid, कितने लगभग दस हज़ार अमीनो एसिड जब जुड़ते हैं तब जाके आपके पास पॉलीपेप्टाइड होते हैं। And those polypeptide which have molecular mass above than ten thousand are called protein, ठीक है ना। दस हज़ार से ज़्यादा, लगभग दस हज़ार होंगे अल्फा अमीनो एसिड तो हमारे पास क्या बन जाएगा, एक पॉलीपेप्टाइड। और जिस पॉलीपेप्टाइड का मास दस हज़ार ए एम यू से ज़्यादा होगा उस पॉलीपेप्टाइड को हम लोग प्रोटीन बोलते हैं, ठीक है। प्रोटीन्स के बारे में आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, these are the polymers of alpha amino acid. अच्छा, नेक्स्ट है स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। ये बड़ा इंटरेस्टिंग सा कंसेप्ट है। देखिए इसके चार तरह के स्ट्रक्चर होते हैं। सबसे पहले प्राइमरी प्रोटीन्स या फिर कह लीजिए प्राइमरी स्ट्रक्चर, इसके बाद होता है सेकेंडरी स्ट्रक्चर, इसके बाद होता है टर्सरी स्ट्रक्चर, इसके बाद होता है क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। प्राइमरी स्ट्रक्चर सबसे बेसिक स्ट्रक्चर होता है, सबसे सिंपल स्ट्रक्चर होता है। जैसे आप एल के जी नर्सरी क्लास में ए बी सी डी सीखते हो ना वो, फिर थोड़ा सा आप लोग वर्ड्स बनाना सीखते हो, फिर आप लोग सेंटेंस बनाना सीखते हो, फिर आप लोग पूरे पैसेज लिखना सीखते हो। सेम इनके स्ट्रक्चर के साथ होता है। सबसे देखिए जब हम यहाँ से यहाँ जाते हैं ना, हम्म, प्राइमरी से क्वाटरनरी की तरफ बढ़ते हैं ना, तो यहाँ से जो कॉम्प्लेक्सिटी है या कॉम्प्लेक्स शेप है वो यहाँ पर लो है और यहाँ पर कॉम्प्लेक्स शेप बहुत हाई हो जाती है। सिंपल बताऊँ आप लोगों को, जो प्राइमरी स्ट्रक्चर होते हैं उसमें क्या होते हैं, सिंपल अल्फा अमीनो एसिड जुड़े होते हैं और एक पेप्टाइड की चेन बनी होती है सीधी से इस तरह से। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में क्या होता है, इनके और कुछ बढ़िया सी शेप बनती है, अल्फा हेलिक्स या beta pleated shape. Tertiary structure कब बनते हैं भाई, जब ये आपस में जुड़ जाते हैं। मान के चलो ऐसे अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लीटेड आपस में जुड़ गए इस तरह से, तो ये हमारे पास क्या होगा, आ, क्या हो जाएगा भाई, ये टर्सरी स्ट्रक्चर बन जाएगा। और क्वाटरनरी स्ट्रक्चर क्या होता है, एक स्पेशल अरेंजमेंट होती है, एक थ्री डी अरेंजमेंट होती है। बहुत सारे टर्सरी स्ट्रक्चर ले लो, जैसे कि ये ले लिए, और ये सारे के सारे ना आपस में लिंक कर जाएं ऐसे बहुत सारे स्ट्रक्चर, तो हमारे पास कैसा स्ट्रक्चर बन जाता है, एक क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। प्राइमरी स्ट्रक्चर सबसे बेसिक, एक पॉलीपेप्टाइड की चेन होती है, ठीक है, एक चेन होती है पॉलीपेप्टाइड की, हम्म, बहुत सारे अल्फा अमीनो एसिड जुड़े होंगे। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में क्या होगा, ये पॉलीपेप्टाइड चेन एक दूसरे के साथ जुड़ेंगी, इंटरलिंकिंग होगी, गलत बोल रहा हूँ, इंट्रालिंकिंग होगी। यहाँ पर क्या होगी, प्राइमरी में आपके पास पॉलीपेप्टाइड चेन, ठीक है, यहाँ पर क्या होगी, इंट्रालिंक्ड पॉलीपेप्टाइड चेन। इंटरलिंक्ड मतलब जो खुद के साथ ही जुड़ रही हैं, इंटरलिंक्ड पॉलीपेप्टाइड चेन। इधर क्या होगा, इंट्रालिंक्ड होंगी, इंटरलिंक्ड होंगी, interlinked as well interlinked polypeptide chain, ठीक है ना। और क्वाटरनरी में क्या होगा, बहुत सारे टर्सरी स्ट्रक्चर आपस में ज्वाइन हो जाएंगे, थ्री डी स्ट्रक्चर बन के निकलेगा ऑफ टर्सरी स्ट्रक्चर। क्लियर है? तो यही है। प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है, it simply reveals the sequence of amino acids. Secondary structure क्या होता है, अल्फा हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है और बीटा प्लीटेड स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, और इनको मेंटेन किया जाता है by hydrogen bond. Tertiary structure जो होता है, the folding and superimposition of polypeptide chain, fold होते जाएंगी चेन, एक दूसरे के साथ गुटती मिलती चली जाएंगी, एक कॉम्पैक्ट ग्लोबुलर शेप या फिर, अ, कॉम्पैक्ट ग्लोबुलर शेप होगी तो ग्लोबुलर प्रोटीन बनेंगे, वो टर्सरी में देखने को मिलेगा। हम्म, और क्वाटरनरी में क्या होता है, precise arrangement of, uh, three D structure, uh, tertiary structure. अच्छा, इसके बाद होता है, अ, classification of protein on the basis of hydrolysis. Hydrolysis के बेस पे भी आप प्रोटीन्स को क्लासीफाई कर सकते हो। जैसे सबसे पहले हमारे पास है सिंपल प्रोटीन्स। सिंपल प्रोटीन्स किसे कहते हैं, which give only alpha amino acid on hydrolysis. सबसे साधारण प्रोटीन वो है, अगर आप उनको तोड़ोगे तो उसमें सिर्फ अल्फा अमीनो एसिड मिलेगा। For example albumin. Conjugated protein कौन से होते हैं, जिसको आप तोड़ोगे अल्फा अमीनो एसिड तो मिलेगा ही, इसके अलावा एक नॉन प्रोटीन पोर्शन भी मिलेगा। These are the protein which give alpha amino acid and a non protein part called prosthetic group, ठीक है। और किसी भी प्रोटीन में जो प्रोस्थेटिक ग्रुप है, जो नॉन प्रोटीन पोर्शन है, उसके कुछ एग्जांपल हैं। जैसे आपके पास मेटेलो प्रोटीन है तो वहाँ पर नॉन प्रोटीन पोर्शन क्या होगा, मेटल आयंस। हेमोप्रोटीन्स है, उधर, अ, प्रोस्थेटिक ग्रुप क्या होगा, हेमो ग्रुप। ग्लाइकोप्रोटीन्स है, उधर ग्लाइको, ग्लाइको, ग्लाइकोजन्स, कार्बोहाइड्रेट वगैरह से मिलता जुलता है। लिपोप्रोटीन्स है, उधर प्रोस्थेटिक ग्रुप कौन सा है, लिपिड। न्यूक्लियोप्रोटीन्स है, उधर प्रोस्थेटिक ग्रुप कौन सा होता है, न्यूक्लिक एसिड। और डिराइव्ड प्रोटीन किससे मिलके बनते हैं भाई, these are obtained by the partial hydrolysis of simple और कंजुगेटेड प्रोटीन। जो आपके सिंपल या फिर कंजुगेटेड प्रोटीन है, इनको पार्शियली हाइड्रोलाइज कर दो तो आपके पास क्या मिल जाएगा, आपको Derived protein. Simple protein जो सिर्फ अल्फा अमीनो एसिड में टूटेंगे। कंजुगेटेड प्रोटीन किसे कहते हैं? जो अल्फा अमीनो एसिड तो देंगे, साथ ही साथ एक नॉन प्रोटीन पोर्शन भी देंगे। डिराइव्ड प्रोटीन किससे मिलते हैं? जो मिलते हैं आपको बाय द पार्शियल हाइड्रोलिसिस। पूरा ब्रेकडाउन मत करो, थोड़ा सा ब्रेकडाउन करो सिंपल प्रोटीन को या फिर कंजुगेटेड प्रोटीन्स को। इसके बाद नेक्स्ट आता है on the basis of molecular shape. दो तरह के प्रोटीन आप लोगों को देखने को मिलेंगे, एक होता है फाइब्रस, एक होता है ग्लोबुलर। फाइब्रस नाम से क्लियर है, फाइबर जैसे, ठीक है ना, इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे लीनियर फाइबर टाइप से होता है। और ग्लोबुलर का शेप जो होता है ना, गोल मटोल सा रहता है इस तरह से, ठीक है। फाइब्रस प्रोटीन में आप लोग लिख सकते हो that they have linear thread like structure. और इनका मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, थोड़ा सा आप लोगों के लिए ईजी हो जाएगा। एक तरफ मैं लिख देता हूँ फाइब्रस प्रोटीन्स, एक होता है ग्लोबुलर प्रोटीन। फाइब्रस किसे कहते हैं? Which have linear thread like structure. हम्म, और ग्लोबुलर में क्या होगा? Which have spheroidal type structure, ठीक है ना, अंडाकार टाइप से इनका स्ट्रक्चर होता है, कुछ ऐसे इनका स्ट्रक्चर कुछ ऐसे देखने को मिलेगा, और इनका कुछ इस तरह से। एग्जाम्पल याद रख लो, इससे ज़्यादा इजीली आप लोगों को याद हो जाएगा। जैसे कि हमारे बालों में एक प्रोटीन होता है क्रिएटिन, क्रिएटिन इन हेयर, ये किसका एग्जाम्पल है? फाइब्रस का। और इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा हेमोग्लोबिन इन ब्लड। हमारे ब्लड में एक प्रोटीन होता है जिसे हम बोलते हैं हेमोग्लोबिन इन ब्लड। तो ये कैसा है हमारे पास? ये हमारे पास एक ग्लोबुलर प्रोटीन है। आगे बढ़ो, क्रिएटिन, इसके बाद अब आप मुझे बताओ जो हेयर्स हैं वो पानी के अंदर डिजोल्व हो जाते हैं क्या, सोल्यूबल होते हैं क्या? यहीं से पता चल जाएगा। ये पानी के अंदर नहीं घुलते हैं तो आप लोग बोल सकते हो these are insoluble in water. इसी तरह से फाइब्रस प्रोटीन भी पानी के अंदर नहीं घुलते हैं, इनसॉल्युबल इन वाटर। और अगर मैं इधर बात करूँ ये घुल जाते हैं, these are soluble in water, ये पानी में घुलेंगे ब्रो, ठीक है। अगली बात करें तो टेम्परेचर को कोई फ़र्क पड़ता है क्या हमारे बालों पे, गर्मी सर्दी का? हाँ सर पड़ता है ना, सर्दियों में हमारे बाल थोड़े हार्ड हो जाते हैं, वो कहीं कहीं दिन नहाते नहीं ना तो मिट्टी चिपक जाती है, दैट्स वाई, वरना कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। Show no change with temperature, no change with change in temperature, ठीक है ना। और अगर मैं इधर बात करूँ ग्लोबुलर में, इन पे फ़र्क पड़ता है, they show remarkable change with change in temperature, With change in temperature. Clear है? तो इस तरह से हमारे पास ये हो जाने वाला है। हम्म, आगे बढ़ते हैं। अच्छा, प्राइमरी स्ट्रक्चर की बातें कर चुका हूँ। प्राइमरी स्ट्रक्चर आपको कुछ इस तरह से दिखाई देता है। सेकेंडरी स्ट्रक्चर में अल्फा हेलिक्स, बीटा प्लेटेड दिखाई देता है आप लोगों को। टर्सरी स्ट्रक्चर में क्या होता है? अच्छा, टर्सरी स्ट्रक्चर में दो तरह के प्रोटीन होते हैं, फाइब्रस, ग्लोबुलर, इस तरह से। बीटा प्लेटेड, अल्फा हेलिक्स दोनों तरह की शेप होती हैं। क्वाटरनरी क्या होता है? The process that changes the three D structure of native protein is called D, अच्छा नहीं, the spatial arrangement of these sub unit with respect to each other is known as quaternary structure. बहुत सारी यूनिट का थ्री डी स्ट्रक्चर जो होता है, थ्री डी रिप्रेजेंटेशन ही क्या कहलाती है, जब वो थ्री डी में आने लग जाए। एक सीधी सी चेन है प्राइमरी, अल्फा हेलिक्स या फिर बीटा प्लीटेड शेप है तो वो सेकेंडरी। जब अल्फा हेलिक्स और बीटा प्लीटेड आपस में जुड़ जाएगा तो वो टर्सरी, और टर्सरी की जब थ्री डी में रिप्रेजेंट कर, वो हर जगह से बहुत ज़्यादा जुड़ जाए तो हमारे पास क्वाटरनरी। नेक्स्ट आपके पास एक बड़ी फेमस प्रोसेस आती है, denaturation of protein. The process that changes the three D structure of protein is called denaturation of protein. कई सारी डेफिनेशन हो सकती हैं डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन की। सबसे सिंपल डीनेचुरेशन का मतलब क्या है? डीई मीन्स होता है रिमूवल और नेचुरेशन का मतलब होता है नेचुरल फॉर्म। अगर आप किसी प्रोटीन की नेचुरल फॉर्म को रिमूव कर देते हो वो उसकी डीनेचुरेशन कहलाती है। It is the process in which physical properties, physical properties of a protein changes but its chemical composition, chemical composition remains same. उसकी केमिकल कंपोजिशन पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, मतलब फिजिकल अपीयरेंस उसकी चेंज हो जाएगी। फॉर एग्जांपल, आप एग्जांपल करो इधर बॉइलिंग ऑफ एग्स, अगर आप अंडे को उबाल दोगे तो I think उसकी फिजिकल स्टेट तो चेंज हो जाएगी। अंडा जो पहले लिक्विड स्टेट में एग्जिस्ट कर रहा था वो सॉलिड स्टेट में चला जाएगा। या फिर आप लोग कह सकते हो कर्डलिंग ऑफ मिल्क, दूध की दही जमा दो, है ना, तो उस टाइम भी वो क्या है, लिक्विड से थोड़ा सा सेमी सॉलिड फॉर्म में चला जाएगा, फिजिकल अपीयरेंस उसकी चेंज हो रही है, बट जो उसकी केमिकल कंपोजिशन है जिससे वो मिलके बना वो तो सेम है ना। या फिर यहाँ पर इसकी दूसरी डेफिनेशन क्या हो सकती है, secondary and tertiary structure destroyed but primary structure remains unchanged.
ठीक है ना। सेकेंडरी और टर्सरी स्ट्रक्चर खत्म हो जाएंगे, प्राइमरी स्ट्रक्चर पे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। हम्म, और अगर आपको कहीं पर भी डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन करवानी हो तो आप कैसे करवा सकते हो? By change in pH, by change in temperature, adding of electrolyte, addition of solvent like water, alcohol, acetone. इस तरह से आप कहीं पर भी डीनेचुरेशन ऑफ प्रोटीन करवा सकते हो। और नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है ब्रो न्यूक्लिक। चलिए अभी बात कर लेते हैं विटामिन्स की या वाइटामिन्स की। अ, विटामिन से पहले हम लोगों को पढ़ना चाहिए किसके बारे में? न्यूक्लिक एसिड के बारे में, ठीक है ना। न्यूक्लिक एसिड किसे कहते हैं हम लोग? न्यूक्लिक एसिड भी पॉलीमर्स होते हैं, जैसे हमारे पास प्रोटीन पॉलीमर होते हैं उसी तरह से, अ, न्यूक्लिक एसिड भी पॉलीमर होते हैं। और इनका जो मोनोमर होता है, इनकी जो बेसिक यूनिट होती है, इनकी जो छोटी यूनिट होती है वो होती है एक न्यूक्लियोटाइड, ठीक है। अगर आप सिंपल लिखना चाहो तो क्या लिखोगे न्यूक्लिक एसिड के बारे में? Nucleic acid, these are the polymers prepared by the prepared by the monomer of alpha amino acid, monomer of alpha amino acid नहीं, monomer of nucleotide, nucleotide, nucleotide से बनते हैं। And these are also known as, क्या बोलेंगे इनको? पॉलीन्यूक्लियोटाइड, पॉलीन्यूक्लियोटाइड बोल सकते हैं हम इन्हें। हम्म? अब एक न्यूक्लियोटाइड क्या होता है? एक न्यूक्लियोटाइड में ना आपको तीन चीज़ें देखने को मिलेंगी किसी भी न्यूक्लियोटाइड में। सबसे पहले एक नाइट्रोजीनियस बेस होगा, ठीक है। उसके अलावा एक पेंटोज शुगर होगी, पांच कार्बन वाली शुगर, और इसके अलावा एक फॉस्फेट ग्रुप होगा, फॉस्फेट ग्रुप। ये आपको एक न्यूक्लियोटाइड में देखने को मिलेगा। अच्छा, एक ना हमारे पास न्यूक्लियोसाइड के अलावा होता है न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड में आपको क्या देखने को मिलता है? नाइट्रोजीनियस बेस, या आप सिंपली बेस लिख सकते हो, एक बेस प्लस पेंटोज शुगर। अगर आपसे कोई पूछे what is the difference between, uh, a nucleotide and a nucleoside, nucleotide में क्या होता है? बेस, शुगर, फॉस्फेट ग्रुप। और न्यूक्लियोसाइड में क्या होता है? न्यूक्लियोसाइड में आप लोगों को देखने को मिलता है, अ, बेस, and sugar, phosphate group नहीं होता, ये न्यूक्लियोसाइड होते हैं, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं भाई। अब जो पेंटोज शुगर है उसमें क्या होता है, एक पाँच कार्बन की शुगर होती है। मैं थोड़ा सा जूम इन करके आप लोगों को दिखाता हूँ, कुछ इस तरह से पेंटोज शुगर होती है, ठीक है। दो तरह की पेंटोज शुगर आप लोगों को देखने को मिलती है, एक होती है डीऑक्सी राइबोज, एक होती है राइबोज। अच्छा, आपको पता है ना न्यूक्लिक एसिड दो तरह के होते हैं, कौन कौन से? First is DNA and second is RNA. अब इनका जो नाम बनता है डीएनए आरएनए, एक्चुअल में इनके, अ, पेंटोज शुगर के बेस पे बनता है। डीएनए के अंदर आप लोगों को शुगर देखने को मिलती है डीऑक्सी राइबोज, और आरएनए के अंदर आप लोगों को देखने को मिलती है राइबोज। ये आपका राइबोज है, और राइबोज डीऑक्सी राइबोज से किस तरह से डिफरेंस है, बस ये डीऑक्सी है। यहाँ पर, अ, सेकंड पोजीशन पे ये जो पोजीशन है, जैसे इसमें यहाँ पर OH है, इसमें यहाँ पर OH का O नहीं होता, that's why इसका नाम पड़ जाता है डीऑक्सी राइबोज। ऑक्सीजन हट जाता है यहाँ से, ये हमारे पास बन जाएगा डीऑक्सी राइबोज। आगे बढ़ते हैं, नाइट्रोजीनियस बेस। बेस के दो पार्ट होते हैं, एक होता है प्यूरिन, एक होता है पिरिमिडिन। दोनों पार्ट होने जरूरी हैं किसी भी डी-, अ, न्यूक्लिक एसिड के अंदर। प्यूरिन दो टाइप का होता है, एडेनिन, गुआनिन, और पिरिमिडिन तीन टाइप का होता है, थायमाइन, यूरासिल और साइटोसिन, सी टी यू। इसमें से कोई दो होंगे, या तो सी टू होगा या फिर सी यू होगा। मेनली जो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है वो आपका क्वेश्चन बन सकता है, अ, टाइप्स ऑफ न्यूक्लिक एसिड। अब आपको भी पता है न्यूक्लिक एसिड हमारे पास दो तरह के हैं, कौन कौन से हैं भाया? भाया पहला है डीएनए और दूसरा है RNA. DNA is deoxyribonucleic acid, क्या बोलते हैं इसको? Deoxy ribonucleic acid, ribo nucleic acid. And RNA क्या होता है? राइबो न्यूक्लिक एसिड, ठीक है ना, राइबो न्यूक्लिक एसिड। अब जो आपका डीएनए है, डीएनए क्या होता है? अ, डीएनए के अंदर जो शुगर आप लोगों को देखने को मिलेगी, मेन बात होती है शुगर। शुगर क्या देखने को मिलती है आपको? डीऑक्सी राइबोज, यहीं से तो सारा नाम पड़ा है डीऑक्सी राइबोज। एंड ये जो आरएनए है, इधर, इधर आपको शुगर देखने को मिलेगी राइबोज, राइबोज। जो इधर बेस होता है नाइट्रोजीनियस बेस, वो होता है ए जी सी टी, ए जी सी टी। ये प्यूरिन के टाइप हैं और ये पिरिमिडिन के टाइप हैं। और इधर आपको देखने को मिलती है ए जी सी यू, ए बोले तो adenine, G means guanine, C means cytosine, T means thymine, और यहाँ पर adenine, G means guanine, C means cytosine and U means होता है बेटा यूरासिल। और क्या डिफरेंस होता है? डीएनए का स्ट्रक्चर होता है डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है इसका। क्या होता है? डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर, दो शक्तिमान इधर उधर घूम जाते हैं ऐसे, वेरी नाइस, इस तरह से। और इसका स्ट्रक्चर कैसे होता है? इसका स्ट्रक्चर होता है सिंगल हेलिक्स स्ट्रक्चर। और सिंगल हेलिक्स स्ट्रक्चर कैसे? कुछ इस तरह से, ठीक है। इसका डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है और इसका होता है भैया सिंगल हेलिक्स स्ट्रक्चर। डीएनए के अंदर एक बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी देखने को मिलती है, it has unique property of replication. ये रेप्लिकेट करता है। रेप्लिकेशन का मतलब क्या होता है कि जैसे आपके पास एक डीएनए का मॉलिक्यूल है, एक से दो बनेंगे, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, सोलह से बत्तीस, इस तरह से। और ये RNA can't replicate, RNA replicate नहीं कर सकता, इवन डीएनए से ही आरएनए बनता है, ठीक है ना, आरएनए रेप्लिकेट नहीं करता। डीएनए का जो अब जब ये रेप्लिकेट कर सकता है तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर, अ, बहुत ज़्यादा संख्या आपको देखने को मिलेगी, है ना। रेप्लिकेशन अगर है इधर तो संख्या बहुत ज़्यादा होगी, लार्ज इन नंबर्स या हाई मॉलिक्यूलर मास आप बोलोगे, बहुत ज़्यादा संख्या होती है इनकी, हाई मॉलिक्यूलर मास या लार्ज इन नंबर, ठीक है ना। और ये लो मॉलिक्यूलर मास, इनकी संख्या बहुत कम होती है तो इनका मॉलिक्यूलर मास बहुत कम बनता है। अब डीएनए का मेन काम क्या है? डीएनए का काम है, अ, जैसे हमारी जो बहुत ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ होती हैं वो अपने पेरेंट्स से मिलती जुलती है। होते हैं ना कि यार ये तो फलाने का लड़का है, ये तो फलाने की लड़की, मतलब वो कैसे पता चलता है? हमारे पेरेंट्स से हमारे गुण धर्म किसकी वजह से मिलते हैं? वो डीएनए की वजह से, ठीक है ना। हमारे पेरेंट्स वाली प्रॉपर्टीज़ हमारे अंदर आई हैं, वो डीएनए उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। DNA is responsible for the transfer of heredity effect from one generation to next generation. एक पीढ़ी की प्रॉपर्टीज़ को अगली पीढ़ी में पहुंचा देते हैं। और RNA, RNA is responsible for protein synthesis. RNA का काम क्या है? प्रोटीन का निर्माण करना। प्रोटीन बनाने के लिए ब्रो ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं जो हमारा आरएनए होता है। आरएनए कहाँ पर मिलता है आपको? DNA is present in nucleus of cell. ये आपको देखने को मिलेगा न्यूक्लियस ऑफ सेल में। जैसे कि ये हमारे पास सेल है, ठीक है ना, और ये न्यूक्लियस है, इधर आपको डीएनए। और आरएनए कहाँ पर प्रेजेंट होता है? RNA is present in cytoplasm of cell. एक सेल के साइटोप्लाज्म के अंदर। साइटोप्लाज्म कहते हैं, जैसे ये है, ये हमारे पास एक, ठीक है ना, सेल है, और यहाँ पर, यहाँ पर एक साइटोप्लाज्म रहेगा। क्लियर होती है बात? चलो जी, बहुत शानदार। अब next is structure of DNA. अब डीएनए का स्ट्रक्चर आपको पता है, डीएनए का स्ट्रक्चर कैसा होता है? एक डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है बेटा, कुछ इस तरह से बना सकते हो आप लोग, इस तरह से। मैंने इसको याद रखा हुआ टाटा गोचू। टी और ए का बॉन्ड होता है, जी और सी का बॉन्ड होता है। जी का सी के साथ ट्रिपल बॉन्ड होता है और ए का टी के साथ डबल बॉन्ड होता है। जैसे कि इधर टी और ए है, ये टी है और ये ए है। टी और ए में कौन सा बॉन्ड आएगा? Double bond. यहाँ पर जी और सी है, जी और सी के बीच में कौन सा बॉन्ड देखने को मिलेगा? Triple bond. जैसे ए और टी है, ए और टी में कौन सा बॉन्ड देखने को मिलेगा भाई? Double bond. और जी और सी में कौन सा बॉन्ड देखने को मिलेगा? Triple bond. टी और ए में डबल बॉन्ड, जी और सी में ट्रिपल बॉन्ड। इस तरह से होता है। It consist of two polynucleotide chain. एक दो पॉलीन्यूक्लियोटाइड चेन होती है जो एक दूसरे के साइड फोल्डेड रहती हैं। हम्म? Each chain forms a right folded helical structure with ten bases in one turn. Ten bases in one turn का मतलब क्या है? दस बेस होंगे। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरह से एक टर्न में दस बेस होते हैं टोटल। टी का बॉन्ड ए के साथ होता है डबल और जी का सी के साथ बॉन्ड होता है ट्रिपल, इस तरह से। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ आरएनए। आरएनए हमारे पास तीन तरह के होते हैं बेटा। पहला होता है एमआरएनए, जिसे हम मैसेंजर आरएनए बोलते हैं। इसके बाद होता है टीआरएनए, जिसको हम ट्रांसफर आरएनए बोलते हैं। और नेक्स्ट होता है हमारे पास आरआरएनए, जिसे हम राइबोसोमल, राइबोसोमल आरएनए बोलते हैं। मैसेंजर आरएनए का मतलब क्या होता है? ऑब्वियसली जो मैसेज देगा, किसका मैसेज देगा? प्रोटीन के सिंथेसिस का। It is produced in nucleus and carries information for the synthesis of protein. Transfer, it is found in cytoplasm. Its function is to collect amino acid from cytoplasm for protein synthesis. ये ट्रांसफर करता है क्या? साइटोप्लाज्म से अमीनो एसिड को लेके जाता है और उनका निर्माण कर देता है किसके अंदर? प्रोटीन के अंदर।
राइबोसोमल किस लिए होता है भाई? ये प्रोटीन के सिंथेसिस के लिए साइट प्रोवाइड करते हैं। क्लियर है? मैसेंजर आरएनए का काम क्या है? It is produced in nucleus. देखिए मैंने आपको बोला है कि डीएनए से आरएनए बनता है, तो डीएनए कहाँ पर बनता है? न्यूक्लियस में, बाहर आ जाता है वो साइटोप्लाज्म में, आरएनए में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, and carries information for the synthesis of protein. Transfer RNA क्या होता है? It is found in cytoplasm. Its function is to collect amino acid from cytoplasm for protein synthesis. ठीक है, और नेक्स्ट है राइबोसोमल, ये क्या करता है? साइट प्रोवाइड करता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है विटामिन्स। विटामिन्स ऐसी चीज़ है जिसको हमारी बॉडी खुद से नहीं बना सकती किसी भी हालत में, ये हमारी बॉडी को रेगुलर सप्लाई करने पड़ते हैं, वरना इनकी वजह से हमें दिक्कत होने लगती है। मतलब बहुत सारी डेफिशिएंसी डिसीज है जिससे हमें पता चल जाता है यार इस इंसान की बॉडी में कमी इस चीज़ की। देखिए कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स ऐसी चीज़ है जो हमारी बॉडी में बहुत ज़्यादा चाहिए। न्यूक्लिक एसिड हमारी बॉडी खुद बनाती है, बाहर से न्यूक्लिक एसिड नहीं चढ़ाया जाता है किसी को भी, ठीक है। बट विटामिन ऐसी चीज़ है कार्बोहाइड्रेट और न्यूक्लिक एसिड के बाद जो थोड़े अमाउंट में हमें चाहिए बट चाहिए। The organic compounds other than carbohydrate and proteins which are required in diet in small amount to perform specific biological functions, ठीक है, maintain normal health, growth and nutrition are called vitamins, ठीक है। अब इनका क्लासिफिकेशन कर सकते हो आप। सबसे पहले हम इनकी क्लासिफिकेशन करते हैं on the basis of solubility. तो सबसे पहले fat soluble vitamin. Fat soluble का मतलब होता है जो फैट के अंदर घुलेंगे, और फैट के अंदर घुलेंगे तो वो हमारी बॉडी के फैट में जाके स्टोर हो जाएँगे। इनकी हमें रेगुलर रिक्वायरमेंट नहीं होती है क्योंकि ये हमारी बॉडी में स्टोर रह सकते हैं थोड़े टाइम के लिए। और कुछ होते हैं water soluble vitamin. Water soluble vitamin से क्या हो जाता है कि अगर हम उनको, अ, लेंगे तो प-, हमारी बॉडी में बहुत सारा पानी है, पानी के साथ घुल के वो यूरिन के थ्रू बाहर आ जाते हैं। That's why हमें, अ, जो वाटर सोल्यूबल विटामिन होते हैं उनकी हमें रेगुलर जरूरत पड़ती है। Fat soluble vitamin, vitamin like A, D, E, K are soluble in fat and oils. Oil के अंदर घुल जाते हैं, किसके अंदर नहीं घुलते हैं? वाटर के अंदर। They are stored in liver and adipose. Adipose क्या होता है? फैट स्टोरिंग टिश्यू होता है, ठीक है। वाटर सोल्यूबल विटामिन क्या होते हैं? Like vitamin B, vitamin C. देखिए A, B, C, D, E, K, ये जो दो भाई होते हैं ना, ये होते हैं वाटर सोल्यूबल। ये पानी में घुलते हैं, तेल में नहीं घुलते, सोल्यूबल। और ये जो भाई साहब हैं ये होते हैं फैट सोल्यूबल, ये फैट में घुलते हैं, वाटर में नहीं घुलते, ठीक है ना। B group vitamin and C are soluble in water. Water soluble vitamins must be supplied regularly in diet because they are readily excreted in urine and can not be stored in our body. अच्छा, विटामिन बी में भी एक, अ, टाइप है जो वाटर सोल्यूबल नहीं होता और वो है विटामिन बी वन टू, ठीक है। और एक विटामिन की है, की नहीं के है, जो कि रिस्पॉन्सिबल है for the coagulation of blood.
कोएगुलेशन ऑफ ब्लड समझते हो ना कि ब्लड की क्लोटिंग होने लग जाती है। आपने देखा होगा जो मोटे मोटे बंदे होते हैं, मैं मोटा नहीं हूँ, ठीक है ना, <laughs> जो मोटे होते हैं ना उनको हार्ट अटैक का बड़ा दिक्कत रहती है। रीज़न क्या होता है कि उनके अंदर विटामिन के ज़्यादा हो जाता है, और विटामिन के ज़्यादा होने से क्या होता है, उनके ब्लड के क्लोट जमने लग जाते हैं, उनके ब्लड की क्लोटिंग मतलब छोटे छोटे पनीर से टुकड़े बन जाते हैं खून के अंदर। और तो जब हार्ट जब उस ब्लड को पंप करने लगता है ना भाई, तो हार्ट जो पंप कर सकता है वो लिक्विड ब्लड को पंप कर सकता है, वो सॉलिड ब्लड को पंप नहीं कर सकता। दैट्स वाई बहुतों को हार्ट अटैक आ जाता है। और यार फिट होना पड़ेगा। चलिए, ये NCERT में टेबल दे रखी है और लगभग सभी विटामिन के सोर्स सेम हैं। आपको मेन याद रखना है कि कौन सा विटामिन से कौन सी बीमारी हो सकती है। जैसे विटामिन ए है, विटामिन ए से बीमारी होती है जेरोथैल्मिया या फिर नाइट ब्लाइंडनेस। रत, रतौंधी बोलते हैं ना, रातों को अंधे हो जाते हैं कुछ बंदे, रात को अंधे सारे हो जाते हैं, बट कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो सूरज जाते हैं उनको बल्ब की लाइट में दिखाई ही नहीं देता। हाँ सच में, ठीक है, बट आजकल नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि विटामिन ए सबको मिल ही जाता है, दूध वगैरह से मिल जाता है, कैरेट से, बटर से, फिश लिवर ऑयल से। अच्छा, जितने भी ये आपको फैट सोल्यूबल विटामिन है ना, ये लगभग लगभग आपको नॉन वेज से मिलेंगे, ठीक है। बाकी अगर आपको बोले ना संपूर्ण आहार कौन सा है, संपूर्ण आहार है मिल्क, है ना, मिल्क में सभी तरह के विटामिन होते हैं। तो अगर आपसे कभी भी कोई सोर्स पूछे तो हर जगह मिल्क को चिपका देना, मिल्क लगभग हर जगह मिलता है, ठीक है। चलो विटामिन बी वन की बात करते हैं। विटामिन बी वन की वजह से कौन सी बीमारी होती है भाई? Beri beri, hmm, loss of appetite, retarded growth, किसी की ग्रोथ रुक जाना ही बेरी बेरी होता है, ठीक है। विटामिन बी टू की वजह से क्या हो जाता है भैया? कई बार ना होठ और मुंह फटने लग जाता है, ठीक है, ये इसकी वजह से होता है, विटामिन बी टू की वजह से। इसके अलावा विटामिन बी सिक्स होता है, इसकी वजह से क्या होता है? कन्वल्शंस। कन्वल्शंस क्या होता है, कई बार नोटिस किया होगा आप लोगों ने, एकदम से ना टांग सी उगड़ जाती है बॉडी में एकदम, मतलब होता है ना कई बार लेटे लेटे, हम हरियाणवी में से बोलते हैं रग पे नस पे नस चढ़ गई उसकी, तो एकदम से ऐंठन सी हो जाती है बॉडी के अंदर, है ना, तो वो क्या होता है, कन्वल्शंस होते हैं। विटामिन बी वन टू की वजह से क्या होता है भैया? एनीमिया। एनीमिया क्या होता है? ब्लड लेसनेस। अच्छा, ब्लड से रिलेटेड लगभग जितनी बीमारी होंगी ना वो विटामिन बी की वजह से होंगी। विटामिन सी, विटामिन सी हमें मिलता है सिट्रस फ्रूट से, खट्टे फल जो होते हैं जितने भी, यहाँ पे मिल्क मत लिख देना, लिख सकते हो but C is citrus fruit, ये सिंपल है। और विटामिन सी की डेफिशिएंसी से कौन सी बीमारी होती है? स्कर्वी। स्कर्वी क्या होता है? जब मसूड़ों से खून आने लग जाता है, bleeding of gums gums. Vitamin D, vitamin D से जब भी आपको बीमारी होगी तो वो होगी बोन्स से रिलेटेड, जैसे रिकेट्स। रिकेट्स में क्या होता है कि हड्डियाँ मुड़ जाती हैं और हड्डियाँ बहुत कमज़ोर हो जाती हैं, होती हैं कईयों की।
एक बार क्या हुआ था कि मैं ना मतलब बाइक पे जा रहा था और बाइक का एक्सीडेंट हो गया। तो मैं तो थोड़ा सा मोटा हूँ, तो मोटा बंदा तो जब सड़क पे गिरेगा ना गुदगुदाला सा रहता है, है ना, सॉफ्ट सॉफ्ट सा, तो इतनी प्रॉब्लम नहीं आई। मेरे पीछे एक बंदा बैठा हुआ था, वो बहुत कमज़ोर सा था, बेचारे की हड्डी टूट गई इतनी सी बात पे, उंगली की चिटली उंगली टूट गई, मतलब उसकी, बहुत कमज़ोर सा था वो। चलो, विटामिन डी से जब बीमारी होंगी वो बोन से रिलेटेड, विटामिन सी से दांतों से रिलेटेड, मसूड़ों से खून आ जाना, विटामिन बी ब्लड से रिलेटेड, विटामिन ए आइज से रिलेटेड। आगे बढ़ते हैं, vitamin A, vitamin A muscular growth के लिए रिस्पॉन्स ज़रूरी है, ठीक है। आपने देखा होगा कि कई जिम वाले विटामिन ई के कैप्सूल लेते हैं, या फिर स्मार्टनेस वाला विटामिन ई बोलते हैं इसको हम लोग, ठीक है, कि अगर कोई, मुझे भी शायद विटामिन ई की ज़रूरत है, मैं कम स्मार्ट हूँ, तो जिस जो भी कम स्मार्ट है वो सोच सकते हैं कि हाँ यार चलो विटामिन ए ले आते हैं। विटामिन ई, सॉरी ई कहाँ से मिलेगा आपको? सनफ्लावर ऑयल से, ठीक है। विटामिन के, विटामिन के कहाँ से मिलता है? ग्रीन लीफी वेज से मिलता है आप लोगों को, ठीक है। तो ये क्या करता है? ब्लड क्लॉटिंग का टाइम इंक्रीज कर देता है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे पास होता है एंजाइम्स। ये टॉपिक पहले कटे हुए थे। एंजाइम्स को सिंपल वर्ड्स में हम लोग बायो कैटलिस्ट भी बोल सकते हैं, ठीक है। जैसे हमारी बाहर की रिएक्शंस को स्पीड अप करने के लिए हम कैटलिस्ट का यूज़ करते हैं ना, वैसे ही हमारी बॉडी के अंदर रिएक्शंस को स्पीड अप करने के लिए हम एंजाइम्स का यूज़ करते हैं। That's why इनका नाम है biocatalyst. Enzymes are biocatalyst. Almost all the enzymes are globular protein. अगर प्रोटीन पूछा जाए तो ये ग्लोबुलर प्रोटीन्स होते हैं। They are generally named after the compound और class of compound upon which they work. इनका जो नाम होता है ना, जनरली रखा जाता है कि ये कौन सी रिएक्शन करते हैं, या फिर इनका नाम रखा जाता है कि वो किस तरह के कंपाउंड पर रिएक्शन करते हैं, ठीक है। जैसे कि माल्टोज पर अगर कोई काम कर रहा है एंजाइम तो उसका नाम हो जाएगा माल्टेज। यूरिया पर कोई काम कर रहा है यूरिएज। इन्वर्जन ऑफ सुक्रोज के लिए इन्वर्टेज, ठीक है। इस तरह से इनके नाम रखे जाते हैं एंजाइम्स के। एंजाइम्स की अगर मैं बात करूं तो इनका मैकेनिज्म कैसे होता है, इनका मैकेनिज्म लॉक एंड की मेथड की तरह आप लोग कह सकते हो। लॉक एंड की में क्या होता है मैं आपको समझाता हूँ। लॉक एंड की क्या सीन है। जैसे लॉक्ड लॉक है, ये हमारे पास रिएक्टेंट है, इधर एक एंजाइम आ गया, ये हमारे पास है सबस्ट्रेट, सबस्ट्रेट रिएक्टेंट को कहते हैं, ये हमारे पास एंजाइम है, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये आपस में जुड़े, सबस्ट्रेट और एंजाइम आपस में जुड़ गए, और थोड़ी देर बाद हम लोग क्या देखते हैं, ये लॉक जो है वो अनलॉक हो गया और ये की जो है अलग हो गई। तो इसी तरह से तो हमारे, अ, रिएक्शंस होती हैं। कैटलिस्ट भी तो इसी जाते हैं, रिएक्टेंट के साथ रिएक्ट करते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं और खुद साइड हो जाते हैं। एंजाइम भी सेम ही है, अगर आप देखो तो ये रहा, ये हमारे पास रिएक्टेंट है, रिएक्टेंट के साथ एक एंजाइम आया, एक कैटलिस्ट आया, ये आपस में जुड़े और कैटलिस्ट, अ, रिएक्टेंट का इन्होंने क्या बना दिया, प्रोडक्ट, और एंजाइम वैसे का वैसे है। अब इसकी कुछ खास बातें देख लेते हैं, एंजाइम की कुछ खास बातें क्या होती हैं। सबसे पहली बात, भाई साहब आपने देखा कई बार हम बीमार हो जाते हैं तो हमें दवाई दी जाती है, वो दवाई हमारे एंजाइम्स को एक्टिव करती है। तो जो बूढ़े लोग होते हैं उनको पे लगभग दवाइयों का असर नहीं होता क्योंकि इनके एंजाइम से बूढ़े हो चुके होते हैं। और जब एक जैसे आप लोगों की एज है ना, हमेशा आप लोगों को ये बोल, आप लोगों ने पेरेंट्स से सुना होगा या बड़ों से सुना होगा, थारी उम्र में तो मानना कुछ दिक्कत ही नहीं आई, थारी उम्र में तो मैं यूँ कर दिया था वो कर दिया था। वो कैसे बोलते हैं? क्योंकि उस टाइम जो आपकी एज है, जो इस टाइम आपकी एज है, इस टाइम आपके एंजाइम सुपर एक्टिव होते हैं, वो इतनी जल्दी बीमार नहीं होते हैं, ठीक है। और थोड़ा बहुत बीमार हो भी गया तो थोड़ी बहुत ही दवाई से वो ठीक हो जाता है, ठीक है। बट जैसे जैसे एज बढ़ती जाती है हमारे एंजाइम्स वीक होते जाते हैं और हमें रेगुलर दवाइयों की जरूरत पड़ने लगती है। और जैसे जैसे हम लोग वृद्ध अवस्था की तरफ पहुंचते हैं हमारे एंजाइम्स पे दवाइयों का फर्क पड़ना कम हो जाता है एंड then अपन टिकट कट जाता है अपना। Come to the point, rate of reaction. भाई साहब ये हमारी रिएक्शन की स्पीड को बहुत ज़्यादा कर देते हैं और अगर एंजाइम नहीं है तो हमारी रिएक्शन की स्पीड बहुत स्लो रहेगी। कितना इंक्रीज कर सकते हैं? टेन की पावर सिक्स टू टेन की power seven. Specific nature, highly specific होते हैं। हाईली स्पेसिफिक का मतलब क्या है? जैसे K F C is famous for chicken, McD is famous for burger, Domino's is famous for pizza, ठीक है। सिमिलरली ये जो होते हैं, एक खास एंजाइम एक खास रिएक्शन को करेगा, दूसरा एंजाइम दूसरी रिएक्शन को करेगा, तीसरा एंजाइम तीसरी। ऐसा नहीं है कि पहले एंजाइम से तीसरी रिएक्शन, ना ना ना, नहीं कर सकते आप लोग, ठीक है कि नहीं। आगे बढ़ते हैं, ऑप्टिमम टेम्परेचर। एक, एक एंजाइम को सही से रिएक्शन करने के लिए ऑप्टिमम टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है, एक ठीक ठाक टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है, और वो टेम्परेचर होता है twenty two thirty degree Celsius. हमारी बॉडी का जो टेम्परेचर होता है वो लोग वो भी लगभग इतना सही रहता है, लगभग इसी पे। जब बहुत ज़्यादा, देखिए बंदा बीमार पता कब होता है? जब बहुत ज़्यादा ठंड हो जाती है, जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाती है। रीज़न यही होता है क्योंकि हमारे जो बॉडी के एंजाइम्स हैं ना, उन्हें इतनी आदत नहीं होती उस टेम्परेचर, क्योंकि मान लो हम हर टाइम जीरो डिग्री सेल्सियस पे रहने लगे। अब देखो हमारे जो आगे बच्चे हों, आठवीं नौवीं पीढ़ी शायद उसके लिए रेडी हो, बट हम इस टाइम उसके लिए रेडी नहीं है। मान के चलो कि हमारे में से या हमारे में से कोई बुजुर्ग को हम रशिया ले जाएं, भाई तो चले जाएगा। रशिया में बहुत ठंड होती है, minus four minus five degree Celsius temperature, उनकी बॉडी रेडी नहीं है। हाँ, रशिया वालों की बॉडी उसके लिए रेडी हो चुकी है, रशिया के बुढ़े वहां पर रह सकते हैं। फिर उसको रशिया वाले बुढ़े को वेस्ट इंडीज लेके चले जाओ, वहां पर वो गर्मी लगेगी उसको बहुत, तो दिक्कत हो सकती है। समझ रहे हो ना मेरी बात, मैं क्या कर रहा हूँ भाई? हमारे एंजाइम्स को काम करने की आदत है कम कम, अ, ट्वेंटी टू थर्टी डिग्री, थोड़ा बहुत इससे ऊपर हो थोड़ा बहुत इससे नीचे चलेगा, बट बहुत ज़्यादा ऊपर हो बहुत ज़्यादा नीचे दिक्कत हो जाएगी। पीएच, पीएच होता है सेवन, हमारी बॉडी का भी लगभग सेवन के करीब ही रहता है पीएच। आगे बढ़ते हैं, कंसंट्रेशन। आपने देखा होगा जब भी दवाई ली जाती है डाइल्यूट फॉर्म में ली जाती है, पानी मिला होता है उसके अंदर, है ना, पानी के साथ ही दवाई लेते हैं हम लोग, ये इसी वजह से होता है भाई, क्योंकि हमारे एंजाइम्स भी डाइल्यूट फॉर्म में रहते हैं। अमाउंट ऑफ एंजाइम, बहुत थोड़ा सा एंजाइम बहुत सही रहता है, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा, बहुत थोड़ा एंजाइम अप्रोप्रिएट है, ठीक है। एंजाइम इनहिबिटर्स क्या होते हैं? जैसे नेगेटिव कैटलिस्ट होते हैं ना, ऐसे एंजाइम इनहिबिटर्स भी होते हैं जो हमारे एंजाइम्स की रिएक्शन को रोक देते हैं।
Those compound which inhibit the enzyme action, enzymes के एक्शन को जो रोक दें, with the help of such compound the reaction can be controlled. Next आ जाता है हमारे पास हार्मोन्स। हार्मोन्स क्या होते हैं? These are the chemical substance which are produced by ductless glands, endocrine बोलते हैं इसको शायद, इन द बॉडी। हार्मोन्स का काम क्या है? ये केमिकल मैसेंजर्स के रूप में काम करते हैं, ठीक है ना। बनते कहाँ पर हैं? डक्टलेस, अ, ग्लैंड में बनते हैं, ठीक है। और यहाँ पर मैंने कुछ हार्मोन्स के नाम लिखे हैं और ये कहाँ पर बनते हैं ये भी लिखा है। जैसे कि हमारे पास एक हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, स्टेरोन आपने नाम भी सुना होगा, ये टेस्टिस के अंदर बनते हैं। एस्ट्रोजन ओवेरी के अंदर बनता है। एड्रीनालिन एड्रिनल के अंदर बनता है, ठीक है। इंसुलिन पेनक्रियाज के अंदर बनता है। इंसुलिन याद है ना, इंसुलिन जो है शुगर को कंट्रोल करता है, ठीक है ना। और हार्मोन्स को आप तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो, स्टेरॉइड्स, प्रोटीन्स, अमाइंस। क्लियर है कि नहीं? तो ये था सारे का सारा हमारा बायोमोलिक्यूल्स। आई होप आपको सिंपल वे में क्लियर हो गया होगा, कुछ भी डाउट आपके बचे नहीं होंगे। और स्टिल कुछ डाउट्स बचते हैं आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगेन ये चैप्टर ऐसा है जो आपको बार-बार पढ़ना चाहिए, तभी आप अच्छे से कर पाओगे। बहुत ख्याल रखिए अपना, बहुत जल्द मिलते हैं नई वीडियो में। God bless you all, please take care, जय हिंद।